नमस्कार। धर्म न जात की, दिल्ली फिर आपकी। जी हां, जिस तरह से BJP ने दिल्ली में पूरी ताकत झोंकी, लेकिन केजरीवाल ने करीब करीब दो हज़ार पंद्रह की जीत को रिपीट कर दिया है। यानी दिल्ली के दिल में आम आदमी पार्टी, Arvind Kejriwal हैं। बड़ा सवाल यह कि क्या जिस तरह से केजरीवाल ने विकास के एजेंडे को आगे बढ़ाया, तो BJP ने सी और शाहीन बाग के बहाने जिस तरह से ध्रुवीकरण का दांव खेला, राष्ट्रीय मुद्दों को आगे बढ़ाया, लेकिन चेहरा कोई सामने नहीं रखा, तो क्या BJP को उसकी कीमत चुकानी पड़ी? Congress की इस पूरी लड़ाई में बात ही क्या की जा सकती है? कहा जा रहा है कि Congress ज्यादातर सीटों पर जमानत जब्त कराने के हालात में है। अंदाजा लगा सकते हैं यह हाल उस पार्टी का है जिसने दिल्ली में पंद्रह साल सत्ता चलाई है, और BJP जिसका बाईस साल का वनवास खत्म होने का इस बार एक तरह से संभावना जताई जा रही थी, क्योंकि BJP ने दो हज़ार उन्नीस की चुनावी लड़ाई में Narendra Modi के मैजिक के सहारे तीन सौ तीन सीटें जीती, तो दिल्ली की भी सातों की सातों सीटें सत्तर में से पैंसठ विधानसभा सीटों पर बढ़त बनाकर जीती, छप्पन फीसदी से ज्यादा वोट हासिल करके जीती। ये कहा जा रहा था कि इस बार केजरीवाल का रास्ता आसान नहीं रहने वाला है। पांच साल से वो सत्ता में है, उनको अपने कामकाज का हिसाब देना पड़ेगा, तो मोदी मैजिक से भी लोहा लेना पड़ेगा। लेकिन केजरीवाल ने बाजी को जीत लिया है। बड़ा सवाल ये कि क्या केजरीवाल की ये जीत अब बिहार, बंगाल से होते हुए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश तक किस तरह का मैसेज लेकर के आने वाली है? क्या तमाम मुख्यमंत्रियों के लिए गुड न्यूज भी है कि जो मुख्यमंत्री काम करेगा जनता उसके कामकाज पर अपनी वोटों की मुहर लगाएगी, कोई उसे हटा नहीं सकता है? या फिर यह समझा जाए कि जिस तरह से BJP ने जो रणनीति बनाई राष्ट्रीय मसलों को लेकर के, खास तौर पे तीन सौ सत्तर, सी ए ए और राम मंदिर निर्माण का रास्ता भी साफ हो गया है, लेकिन BJP चार में से तीन राज्य गंवा चुकी है और दो साल में आठ राज्य BJP एन डी ए के हाथ से जा चुके हैं। बड़ा मैसेज क्या है दिल्ली का, समझने की कोशिश करेंगे। पहले रिपोर्ट देखिए।
दिल्ली वालों, गजब कर दिया आप लोगों ने। I love you.
करीब साठ किलोमीटर लंबे और सत्तर किलोमीटर चौड़े क्षेत्रफल में फैली दिल्ली को लेकर ऐसा अभूतपूर्व चुनाव लड़ा गया, मानो ये चुनाव एक केंद्र शासित प्रदेश यानी दिल्ली कैपिटल की बैटल न होकर देश जीतने की सबसे बड़ी सियासी जंग हो। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के गोली मारो नारे से लेकर प्रवेश वर्मा, प्रकाश जावड़ेकर और कपिल मिश्रा की विवादित बयान बहादुरी ने ठंड के बावजूद सियासी आग भड़का दी। खुद गृहमंत्री अमित शाह ने वोट के बटन से शाहीन बाग को करंट का एहसास कराने की हुंकार भरी। चुनाव को ऐसा रंग दिया गया मानो ये नागरिकता कानून के समर्थन और विरोध में रेफरेंडम मांगा जा रहा हो। जब एक छोर से चुनावी जंग को इस तरह तेजाबी बनाया जा रहा हो, तब आपके पोस्टर बॉय Arvind Kejriwal ने चुनावी बैतरनी पार लगाने को विकास की पतवार कसकर थामे रखी।
मैं सभी दिल्ली वासियों को तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने तीसरी बार अपने बेटे पे भरोसा किया। ये जीत मेरी जीत नहीं है, ये सभी दिल्ली वासियों की जीत है। ये दिल्ली के हर उस परिवार की जीत है जिसने मुझे अपना बेटा समझ के, जिन्होंने मुझे अपना बेटा मान के हमें जबरदस्त समर्थन दिया, इतना वोट दिया।
ये कहना चाहूंगा कि जिन मुद्दों के आधार पर लोग आम आदमी पार्टी के साथ जुड़े हैं वो देखने पड़ेंगे। और दिल्ली, मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से दिल्ली में खैरात बांटी जा रही है और वो कितना सस्टेनेबल होगा, कितनी दिल्ली अपने पांवों पर खड़ी होंगी, ये निश्चित रूप से सोचने का विषय है।
नहीं, देखिए, दिल्ली की जनता ने जो जनादेश दिया है उस जनादेश को Congress स्वीकार करती है। हमको विपक्ष में जो है रहते हुए दिल्ली के लोगों की आवाज़ बुलंद करने का अवसर दिल्ली की जनता ने दिया है। निश्चित रूप से Congress उस पर खरे उतरने का प्रयास करेगी और लोकतंत्र में जनता द्वारा जो जनादेश दिया जाता है वो मैं समझता हूँ कि सभी राजनीतिक दल उसको स्वीकार करने का काम करते हैं।
तमाम चुनावी दाव पेच के बावजूद केजरीवाल की जीत विरोधियों के लिए भी जीत का नया मंत्र लेकर आई है। जनता का संदेश साफ है कि अगर कामकाज और विकास का एजेंडा पांच साल सरकार चलाकर कोई मुख्यमंत्री जनता के बीच रखता है तो समर्थन भी बेपनाह बरसता है। संभव है दोबारा दिल्ली में Congress भी इस मैसेज पर मंथन कर रही होगी और पूरी ताकत झोंकने के बावजूद बाईस साल का वनवास न तोड़ पाने वाली मोदी शाह की BJP भी अगले चुनावी राज्य में उतरते वक्त इसका ध्यान रखेगी। बिहार बंगाल से होते सियासी जंग यूपी उत्तराखंड का रुख करने जा रही है।
निश्चित रूप से जिम्मेदारी है। बाहर जो राज्य हमारे गए हैं हाथ से, उनकी अलग परिस्थितियां थी और हमारे प्रदेश की अलग परिस्थिति है। यहाँ केवल दो दल हैं और कोई गठबंधन इत्यादि का मामला नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी के पास इतने कार्यकर्ता भाई बहन हैं कि मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि जिस प्रकार का मेरा ये दौरा हुआ, अभी मैंने छह जिलों की चौंतीस विधानसभाओं का दौरा किया, जिस प्रकार का उत्साह, एक उमंग कार्यकर्ता भाई बहनों में है, मैं उसके आधार पर कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुत बड़े बहुमत से यहां फिर से बनेगी।
नहीं, Congress का तो मालूम ही था, तो उसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। <clears throat> अगर आप पार्लियामेंट का चुनाव देखें, और खासकर हम लोग क्योंकि कैंपेनिंग भी कर रहे थे उस समय, ये जो सब कहानी देते हैं कि हमने अस्पताल और स्कूल ठीक किया आम आदमी ने, इसका तो कहीं असर भी नहीं था। हाँ, लोग बिजली पानी पे जो रियायत मिलती थी उसकी बात करते थे, और उसमें मैं कहूँगा कि अच्छा इसने समझा केजरीवाल ने कि भाई यही चीज़ अगर मैं आगे करूँगा तो लोगों का हमको एक तरीके से वोट मिल पाएगा। तो जो बिजली पानी और डी टी सी कानून ने किया उसका असर हुआ और लोग एकदम एक तरफा इसकी तरफ जाने लगे, क्योंकि दिल्ली में ये तो है, क्योंकि काम तो पहले ही हो चुका है, तब कोई काम से रिलेटेड कोई दिक्कत है नहीं।
जाहिर है आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal की धमाकेदार जीत विकास की राजनीति को नए कलेवर और तेवर के साथ देश में स्थापित करने वाली साबित होगी। सवाल है कि क्या नए कलेवर और तेवर वाली राजनीति का सामना करने के लिए बिहार के सुशासन बाबू से लेकर उत्तराखंड के zero tolerance C M T S R तैयार हैं? अंकित काला, चंद्रमोहन और पवन लालचंद के साथ नीतू गुप्ता, Hindi Khabar, देहरादून।
हमारे साथ खास मेहमानों का एक पैनल तैयार है, आपसे उनका परिचय करा दें। BJP प्रवक्ता शादाब शम्स। शादाब जी दिल्ली चुनाव प्रचार में भी रहे हैं तो और अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे BJP किस तरह से बैटल लड़ रही थी, कहां आम आदमी और कमजोर थी, कहां BJP मजबूत थी, नतीजे क्या निकले। उसके अलावा हमारे साथ उदित घिल्डियाल हैं, सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। सर आपका भी स्वागत है। थोड़ी देर में हमारे साथ आम आदमी पार्टी से उमा सिसोदिया भी जुड़ेंगी। उसके अलावा हमारे साथ सुशील कुमार सिंह भी थोड़ी देर में जुड़ने वाले हैं, वो वरिष्ठ स्तंभकार हैं, उनसे भी समझने की कोशिश करेंगे। और Congress के नेताओं को भी हम फोन लाइन के जरिए जोड़ करके उनको भी उनसे भी समझेंगे कि आखिर दिल्ली में Congress के साथ ऐसा बुरा क्यों हुआ। शादाब भाई आप ही से शुरू करेंगे। दिल्ली आप कैंपेन में रहे, आज नतीजे आए, क्या आप कहें, झटका है या आप लोगों को लग रहा है कि दिल्ली में केजरीवाल को लेकर के माहौल बना हुआ था, आप लोग एक तरह से हारी हुई बाजी को जीतने की जंग में उतरे हुए थे?
मुझे लगता है कि आज एक बहुत महत्वपूर्ण दिन है और पूरी ईमानदारी के साथ मैं
सुशील कुमार सिंह भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सिंह साहब आपका भी स्वागत है जी।
आज इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे लिए खुशी का वातावरण तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हम एक चुनाव हारे हैं। बड़ी ताकत के साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने चुनाव को लड़ा और तब लड़ा जब ये पता चल गया था, जब पहले सर्वे आए कि भारतीय जनता पार्टी जीरो से तीन सीटों पे सिमटने जा रही है।
अच्छा,
उसके बावजूद माननीय पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष गृह मंत्री अमित भाई शाह ने उसकी जिम्मेदारी लेते हुए, माननीय नड्डा जी ने उसकी जिम्मेदारी लेते हुए कहा कि नहीं, आ, हम अगर सर्वे में हार रहे हैं का मतलब नहीं है कि हम हिम्मत छोड़ दें। और ये एक ताकत होती है किसी पार्टी की, किसी सोच की, किसी विचारधारा की कि हम राजनीतिक पार्टी हैं, हार जीत चलती है, क्योंकि गिरते हैं शह सवार ही मैदानी जंग में, वो तिफ्न क्या गिरे जो घुटनों के बल चले।
हाँ,
तो Congress से इस बात की उम्मीद रखने की Congress हार गई, Congress तो कोई संघर्ष में भी दिखाई नहीं दी।
Congress का जिक्र कहां से आ गया इसमें?
मैं सर मैं अपनी बात को पूरी करूंगा, आपने मुझसे प्रश्न पूछा है तो मैं अपनी बात को पूरी करूंगा।
आप अपने पार्टी का पक्ष रखिए ना। हाँ,
हमने बड़ी जिम्मेदारी के साथ चुनाव लड़ा, लगभग पच्चीस सीटें ऐसी रही जो एक हजार के मार्जिन से हम ऊपर नीचे चलते रहे और इत्तेफाक से हम वो हारे। आ, कोई दिक्कत नहीं है, चुनाव में हार जीत चलती है। हम कहीं ना कहीं जनता की नब्ज को पूरी तरह से टटोलने में नाकामयाब रहे, कुछ कमियां हमारी रही होंगी तभी हम चुनाव हारे हैं। जो मैंडेट दिल्ली की जनता ने हमें दिया हम उसे स्वीकार करते हैं, बड़ी विनम्रता से स्वीकार करते हैं और आम आदमी पार्टी को आम आदमी पार्टी को बधाई भी देते हैं कि वो जीते हैं और उन्होंने बहुत शातिरपने से, बहुत चालाकी से और बहुत इमा अपनी होशियारी से चुनाव लड़ा और अपने पक्ष में उस जीत को वो लेके गए।
आप चुनाव हारे, आप चुनाव, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये केजरीवाल के कामकाज की जीत है और BJP के जो सी ए ए शाहीन बाग के बहाने जो ध्रुवीकरण थी उसकी हार है, आप मानेंगे?
बिल्कुल नहीं, ये ना ये सी ए ए की हार है, क्योंकि सी ए ए के खिलाफ जहां हमारा पहला स्टैंड था आज भी हम वही हैं। हिंदुस्तानी नागरिकों के खिलाफ सी ए ए नहीं है, ना सी ए ए का हिंदुस्तान के नागरिकों से कोई लेना देना है, एक बात। दूसरी बात, क्योंकि हम लगातार चाहते थे कि राष्ट्रीय मुद्दों पे हम राष्ट्रवादी पार्टी है, राष्ट्रवादी विचारधारा की पार्टी है, और हम लगातार हमने कहा कि ये भ्रमित करने का काम जो शाहीन बाग जैसी धरनों से किया जा रहा है, हम इसे एक्सपोज कर सकें।
ठीक बात है, ठीक है, कामयाब हुए उसमें, कामयाब हुए।
हम उस ट्रैप में आ गए, हम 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 उस ट्रैप में आ गए।
अच्छा, ट्रैप में आ गए आप लोग, ट्रैप में आ गए, ठीक है,
हमने बड़ी ताकत के साथ राष्ट्रवादी मुद्दों के ऊपर चुनाव लड़ा, लेकिन हम Congress जो आम आदमी पार्टी के कामों को हम एक्सपोज कर सकते थे, हम उसमें कामयाब नहीं हो पाए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। और वो मौका गंवा दिया आपने, वो मौका गंवा दिया, ठीक है,
और उसके लिए हम मोदी जी के जो कार्य का काम थे, जो हमारी अलग अलग प्रदेशों में सरकारों के काम थे, हम उन्हें बता उस तरह से अगर कंपटीशन में आते तो शायद एक बेहतर विकल्प दे सकते थे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, वो नहीं बता पाए, हाँ ठीक है, तो बेहतर होता, बेहतर होता, ठीक है सर, ठीक है, चेहरा भी नहीं दे पाए, सारी बातें अभी मत गिनाइए, अगले राउंड में भी कुछ गिनाने के लिए रखिए ना।
दूसरा, हमें लगता है कि हम चेहरा भी जो हमने चेहरा भी नहीं दे पाए। हाँ वो ठीक है, आपने पूछा तो मैं बता रहा हूं, जो जो एक कार्यकर्ता के नाते हमें लगता है हम उसे पूरी ईमानदारी से स्वीकार कर रहे हैं।
हाँ ठीक है ना, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है शादाब भाई। वैसे अमित शाह जी ने काफी फोटो वोटो रिलीज करवाए थे, कई जगह कई स्कूलों में सांसद भी भेजे गए थे कि साहब स्कूल अच्छे नहीं है, जैसा दावा केजरीवाल कर रहे वैसे नहीं है। खैर, उदित घिल्डियाल जी, आपको क्या लगता है कि ये दिल्ली का मैंडेट पहले से आप दिल्ली में बैठ के वोटिंग डालते वक्त देख पा रहे थे कि हाँ केजरीवाल के पक्ष में माहौल है, चालीस पैंतालीस पचास सोच रहे थे, यही साठ बासठ वाला तिरसठ वाला सोच रहे थे, या आपको लगता है जिस तरह से BJP ने आखिरी दिनों में जो नैरेटिव घड़ा सी ए ए के बहाने, जो नेशनलिज्म का कहिए पूरा ध्रुवीकरण का नैरेटिव, उसमें आम आदमी पार्टी ट्रैप होती दिख रही थी और आपको लग रहा था कि BJP इस बार अच्छे नंबर्स लेकर के आएगी?
पवन भाई, आम आदमी पार्टी या केजरीवाल जी कह लीजिए, मैं आम आदमी पार्टी तो केवल केजरीवाल जी कहूंगा, उन्होंने उन्होंने एक जो पॉलिटिकल परसेप्शन है आम आदमी का, उसको बहुत बदला।
ब्रांड केजरीवाल ही चला है जी। हाँ हाँ
BJP के साथ में दिक्कत यह है कि इक्कीस सालों से BJP सत्ता से बाहर है दिल्ली से। पंद्रह साल लगातार शीला दीक्षित जी रही, फिर एक साल के लिए केजरीवाल जी आए, फिर उसके बाद पांच साल के लिए केजरीवाल जी दोबारा आए। अभी सवाल उठता है कि उन्होंने ऐसा क्या किया। मोदी ब्रांड एक बहुत बड़ा ब्रांड है, वो अब इंटरनेशनल ब्रांड हो गया है, वो दिल्ली में क्यों नहीं काम कर पाया?
हाँ,
तो मेरा मानना यह है कि जो आम जनमानस है, जो आम लोग हैं, जो जो लोअर मिडिल तबका है या मिडिल क्लास तबका है, केजरीवाल उनके ब्रांड बने। केजरीवाल देखिए, जहां पर मास चलता है पॉलिटिक्स में, वहीं सबके सब चलने लगते हैं। इस समय शाहीन बाग ये सब एक ये इश्यूज अलग थे, ये इश्यूज, लेकिन जो बेसिक इशू थे ये ये इशू बनाए गए।
लेकिन चुनाव में तो यही इशू छाए रहे सर। कम से कम BJP ने तो बनाया।
ये देखिए
क्या अमित शाह जी ने नहीं कहा कि ऐसा बटन दबाइए
नहीं नहीं
देखिए दिल्ली दिल्ली
वोटिंग मशीन पे, ई वी एम पे जब जाएं तो कि करंट उसका शाहीन बाग में महसूस हो?
देखिए दिल्ली की दिल्ली का दिल्ली का मुद्दा समझिए, दिल्ली का
पवन जी, ये मुद्दा बनाया दूसरे लोगों ने, हमने तो उसे काउंटर करने की कोशिश की।
हाँ ठीक है, गोली मारो।
मुद्दा, BJP का मुद्दा समझिए कि दो हज़ार नहीं नहीं दो हज़ार पंद्रह में किरण बेदी जी किरण बेदी जी को लाए,
प्रवेश वर्मा क्या बोल रहे थे, जावड़ेकर जी ने तो आतंकवादी तक कह दिया, बताइए क्या हो रहा था सर?
नहीं नहीं वो उसका उसका बेनिफिट मिला है केजरीवाल जी को, उसका बेनिफिट
नहीं, आप आप पवन जी पवन जी
हाँ
मिला है।
अगर आप देश के गद्दारों को कहते हो तो आप ये कैसे मान लेते हो कि वो मुसलमान होंगे?
नहीं नहीं सर, हम तो अभी भी नहीं कह रहे, हमने कहां समझ लिया, हमने कहां समझ लिया, ये तो आपने समझ लिया, ये तो आपने समझ लिया सर।
नहीं, आप मैं आप मैं ये कह रहा ना, आप गलत आ, यही तो समझाया आप Congress पार्टी ने या आम आदमी पार्टी ने, यही तो बोल रहा हूं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, आपने ही समझा है, ये आपने ही समझा, ये आम आदमी, आप सही कह रहे हैं, आम आदमी पार्टी ने ही समझा ये।
हमने तो कहा कि जो क्या केंद्रीय मंत्री सर, ये संसदीय भाषा है सर। एक सेकंड सर, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड सर, हो गया हो गया।
सर मेरी बात पूरी होने दीजिए ना, मैंने आपको सुना सर, आपने टिप्पणी दी मेरी, सर आप बीच में गलत टिप्पणी देंगे मैं तो मैं तो बोलूंगा ना।
नहीं नहीं आपसे मैंने सवाल नहीं किया, मैंने आपकी टिप्पणी नहीं, मैं नहीं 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 ठीक है ठीक है, तो इस बार बोल लीजिएगा, मैं एक बार सिंह साहब का कमेंट ले लूं।
हाँ
लेकिन सर मेरा ये कहना है कि क्या एक केंद्रीय मंत्री एक चुनावी जनसभा में क्या ये इस तरह जो जो आप बता रहे हैं, मैंने तो नहीं कहा हिंदू को कहा कि मुसलमान को कहा, लेकिन क्या ठीक है, लेकिन क्या नहीं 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 ठीक है, केजरीवाल ने कहां बोला, केजरीवाल ने एक भी शब्द क्या बोला बताइए, आप बताइए, एक बयान निकाल के लेके आइए चुनाव केजरी नहीं नहीं ठीक है ठीक
आ, लेकिन ये बताया तो गया ना, ये बताया गया कि ये तो मुस्लिम समाज के लिए कहा जा रहा है, ध्रुवीकरण की राजनीति पीछे से बैठ के, के अरे आम केजरीवाल जी ने नहीं बोला, लेकिन उनकी पार्टी के नेता नीचे तो राजनीति पे यही ड्रामा कर रहे थे
मैं
है, नहीं कर रहे थे सर, नहीं करते, ठीक है ठीक है, जल्दी से उदित भाई अपनी बात कंप्लीट करिए, उसके बाद सिंह साहब
ना, वो कामयाब रहे अपने ध्रुवीकरण में, हम स्वीकार कर रहे हैं उनके उनकी चतुराई
पवन भाई पवन
के पास।
को।
एक सेकंड शादाब भाई, अभी आपके पास आ रहे, एक घंटे का वक्त है मेरे पास, आपको जी भर के अपनी हार के कारणों का बताइए।
हाँ बिल्कुल ठीक।
पवन भाई अभी आपने एक छोटा सा मुद्दा कहा, टेररिस्ट का, केजरीवाल जी को टेररिस्ट कहा किसी ने, किसी सांसद महोदय ने कहा
हाँ हाँ हाँ, नहीं जी, प्रकाश जावड़ेकर केंद्रीय मंत्री ने कहा जी।
जी, किसी ने कहा, मैं अब मैं उसकी गहराई में नहीं जा रहा, लेकिन उसका केजरीवाल जी ने कैसे जवाब दिया?
हाँ हाँ,
उन्होंने कहा दिल्ली की जनता से कि मैं इनका बेटा हूं या मैं इनका भाई हूं या मैं टेररिस्ट हूं, यह दिल्ली की जनता तय करे।
ये जनता तय कर ले। सोचिए देखिए किस तरह से केजरीवाल ने BJP के नैरेटिव की काट में काउंटर रखा हर उसमें।
उन्होंने हर काउंटर, देखिए हर काउंटर, हर चीज काउंटर मारते रहो लगातार।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। सिंह साहब, आपको क्या लगता है, तस्वीर साफ है, साठ प्लस केजरीवाल है, BJP दस पे पहुंचती नहीं दिख पा रही है, क्या आपको लगता है इतनी लैंडस्लाइड विक्ट्री की उम्मीद हमारा आप कर रहे थे, पहले भी हमने चुनाव में चर्चाएं की, या आपको लगता है कि नैरेटिव भले BJP ने राष्ट्रवाद का या नेशनल इश्यूज पे बनाना चाहो, केजरीवाल जमीन से चिपके रहे, लोकल इश्यूज से चिपके रहे, विकास की जो पतवार है उसको थामे रहे, वैतरणी पार लग गई, BJP बीच किनारे डूब गई है?
पहली बात तो अनएक्सपेक्टेड था ये। बासठ वो आप जीतती कि नहीं जीतती, बट आठ BJP जीतेगी ये तो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था।
ओके,
और उम्मीद थी कि इनके नेता से पूछेंगे तो इकतालीस बयालीस सीट बता रहे थे, पैंतालीस सीट भी बता रहे थे, तो आठ पे होना तो ये तो महान आप कहते हैं।
हाँ, यानी लड़ाई में आप मान रहे थे कि BJP लड़ाई में है, कांटे की लड़ाई थी। हाँ
हम एक चीज आपको बहुत पते की बताएं, आपको याद होगा मैंने कहा था कि केजरीवाल पैंतालीस से बावन सीट जीतेंगे, और मेरा अपना एक सोच था, हालांकि ये मेरा चला नहीं,
हाँ हम्म हाँ, उससे ज्यादा ले गए केजरीवाल।
उससे ज़्यादा ले गए। लेकिन क्या BJP के लोगों का चला जो पैंतालीस सीट परसों तक जीतने का दावा कर रहे थे?
हाँ
नंबर टू, जो आपने ज़मीनी और नैरेटिव की बात कही, मैं हमेशा बताया, मैं बड़ा सीधा सा एग्जाम्पल रहता है कि जो चीज़ नेशनलिज्म एस्पेक्ट में है, जो यूनिवर्सिटी की पढ़ाई वो प्राइमरी स्कूल में नहीं होती है।
हम्म
आप विधानसभा दिल्ली का लड़ रहे हैं और राष्ट्रवाद को आगे करेंगे तो परिणाम अगर ये होते हैं तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रशिक्षण भी है, जो दो हज़ार पंद्रह में भी एक प्रशिक्षण था, नहीं सीखे, फिर से आगे नहीं। अगर मोदी साहब गुजरात का मॉडल लाकर देश की सत्ता हथिया सकते हैं तो ये केजरीवाल का मॉडल है कि अपनी सत्ता को रिपीट कर सकते हैं।
यानी कि विकास के एजेंडे पर Narendra Modi गुजरात में लगातार मुख्यमंत्री बनते रहे और अपील ऐसी बनी कि देश के प्रधानमंत्री में दोबारा बने। यही मैसेज पकड़ने में BJP ही फेल कर गई आ, सिंह साहब दिल्ली में, कि केजरीवाल भी उसी विकास के मॉडल पे जो गुजरात मॉडल Narendra Modi ने खड़ा किया, वही दिल्ली मॉडल केजरीवाल भी खड़ा करके चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन BJP उसको देखना नहीं चाह रही थी।
और, और ये केजरीवाल BJP, देखिए क्या है ना, BJP के साथ प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि बहुत देश के बहुत बड़े संगठन है। ये संगठन का मतलब बाहुबली बहुत बड़े हैं, जनता लगा देते हैं, दो सौ से ज्यादा संसद, पच्चीस पचास मंत्री मुख्यमंत्री लगा देते हैं। आपको मेरे भाई, आप बिरयानी खाने गए हैं कि आप बिरयानी खरीदने गए हैं? आप जनता से वोट मांगने गए कि इलेक्शन हाईजैक करने गए हैं?
इंपॉर्टेंट चीज यह है कि पानी, बिजली, रोजगार, शिक्षा पर आपका कोई मुद्दा दिखता नहीं। शाहीन बाग पर मोदी साहब भी कुछ बातें बोले थे, प्रयोग और संयोग की बातें की थी।
हाँ,
हमने जब उन्होंने ये बात बोल दिया, पवन भाई मैं आपको बताऊं, टू बी वेरी फ्रैंक, उस दिन मैंने मान लिया कि मोदी साहब को पता नहीं किसने राय दे दिया कि एक छोटी सी घटना को इतना बड़ा स्ट्रेटजी स्ट्रेटजिकल इलेक्शन में क्यों लेके आए प्रधानमंत्री।
हम्म, यानी कि आपको लगता है कि जो BJP की रणनीति रही कि शाहीन बाग सीए के बहाने हम नैरेटिव ही केजरीवाल के डेवलपमेंट वाले नैरेटिव को काट देंगे, वहीं पे चूक हो गई BJP से।
अरे सर, जिनका दो सौ यूनिट का बिजली का बिल माफ है वो नहीं जाएगा इस नैरेटिव में।
ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ, जो महिला बस में फ्री में सफर कर रही है, सुरक्षा गार्ड भी मौजूद है, जो बिजली का बिल दो हजार, ढाई हजार, तीन हजार आ रहा था वो माफ हो गया, पानी का हजार पांच सौ रुपए का बिल माफ हो गया, उन सब मुद्दों को छोड़ करके, हालांकि BJP में बाद में कोशिश की दो रुपए किलो आटा दे देंगे उदित भाई, लेकिन लगता है बहुत देर कर दी थी। क्या शादाब भाई, बहुत देर कर दी थी?
आ, मैंने पहले ही बैठते हुए स्वीकार किया हमसे कुछ चूक हुई और हम आम आदमी पार्टी के ट्रैप में आ गए। और वो ट्रैप यही था कि वो खुद सामने ना आके, आखिर ऐसा कैसे हो गया कि Congress जो शाहीन बाग के मंचों पे Congress के नेता नजर आ रहे थे,
उमा शादाब भाई एक सेकंड, एक सेकंड, उमा सिसोदिया आम आदमी पार्टी की नेता है उत्तराखंड से, वो हमारे साथ जुड़ गई है। मैडम आपका स्वागत है। शादाब शम्स BJP के प्रवक्ता, वो अपनी बात रख ले, उसके बाद मैं आपके पास आ रहा हूं। जी शादाब भाई।
आ, ऐसा कैसे हो गया कि Congress पार्टी जो मंच पे नजर आ रही थी शाहीन बाग के और खुल के शाहीन बाग का समर्थन कर रही थी, उसे मुसलमानों ने नकार दिया, अल्पसंख्यकों ने नकार दिया, और उसी के अलावा वो वो टोटल आम आदमी पार्टी के पास चला जाता, जबकि केजरीवाल वहां जाते भी नहीं है।
हाँ,
एक बात आपको समझनी पड़ेगी सर, नहीं मैं आपको ये समझ, जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा उसे समझिए बात को, कि या तो आप ये कहिए कि Congress ने वॉकओवर दे दिया, या आप ये मानिए कि ये एक ट्रैप बिछाया गया था, भारतीय जनता पार्टी लोगों को ये समझाने में रह गई कि भैया ये जो हो रहा है ये राष्ट्रद्रोह की श्रेणी में आ रहा है, ये गलत ट्रैक पे जा रहे हैं, ये आप राजनीति के लिए देश को दांव पे नहीं लगा सकते।
तो धोखा हो गया आपके साथ, मतलब मुसलमान वोटर ने धोखा कर दिया। हाँ, अच्छा, हाँ हाँ हाँ, यही तो है ये ये
हम जनता को समझाने में रह गए, हम इस मुद्दे से बाहर नहीं निकला निकल पाए, और केजरीवाल अपना भोला बनके अपना एक नाटक करते रहे, उसमें वो जीत गए।
हाँ, ठीक है, ठीक ठीक है, ओहो, ठीक है सर, ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जल्दी से सर, टेन सेकंड्स।
ये राजनीतिक एक चाल थी, वो उस चाल में कामयाब रहे और हमने उसके लिए उन्हें बधाई भी दी। मुझे लगता है, मैं अपनी बात को कंप्लीट कर लूं, मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूं, कई बार झूठ जीत जाता है, इसका मतलब यह नहीं है कि सत्य पराजित हो गया।
हाँ, ऐसा मत करिए सर, ऐसा मत बोलिए।
मेरी बात सुनिए, मैं बहुत ईमानदारी से इस बात को कह रहा हूं, जो संयोग और प्रयोग की बात देश के प्रधानमंत्री ने कही, उस बात पे हम आज भी स्टैंड करते हैं।
हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
ये संयोग नहीं था, ये केजरीवाल जी का प्रयोग था। ये शाहीन बाग अपने आप नहीं बन गया, ये बनाया गया, तभी तो उनके लोग फायर करते हुए पकड़े जाते हैं।
ठीक है, ठीक है, आप ये भी कह दीजिए वो सफल हो गया, दिल्ली चुनाव जीत लिया केजरीवाल ने।
वो आम आदमी का कार्यकर्ता होता है जो फायर करते हुए पकड़ा जाता है।
ठीक है, ठीक है सर, अब हो गया सर, अब हो गया सर, अब हो गया सर, हो गया, हो गया सर, हो गया सर, हो गया सर।
ये समझना नहीं पड़ेगा क्या कि ऐसा कैसे हो गया?
सर ये सच झारखंड में भी हार जाता है सर, ये सच हरियाणा में आपको नई नवेली पार्टी का समर्थन लेने को मजबूर कर देता है, ये सच शिवसेना को आपसे दूर कर देता है।
ये आ, अरे अरे कमाल कर दिया। ये आप उससे नहीं जोड़ सकते इस विषय को, इस विषय को उससे नहीं जोड़ सकते।
ठीक है, एक सेकंड, उमा सिसोदिया सर सर मैं हमारे साथ आम आदमी पार्टी के नेता फोन लाइन पे, उनका पक्ष ले, आखिर उन्होंने आज चुनाव जीता है, कम से कम आप और हम उनको बधाई दे दें, उन, उनको उनको भी स्पेस दे दें अपनी बात रखने का।
और समझदार हमें लड़ना पड़ेगा। बिल्कुल हमने दी है जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उमा सिसोदिया जी, जब हम दिन में चर्चा कर रहे थे पचास पचपन पे आप लोग खेल रहे थे, साठ के पार चले गए। शादाब सर BJP प्रवक्ता वो कह रहे हैं कि झूठ जीत गया, सत्य हार गया, लेकिन सत्य पराजित नहीं हुआ है। क्या आपको लगता है ये विकास की जीत है या झूठ की जीत है?
सबसे पहले तो शादाब भाई जो मेरे बहुत अजीज मित्र भी हैं, तो शादाब भाई आपने मुझे बधाई नहीं दी, लेकिन मैं फिर भी मैं जानती हूँ कि आप मन से मुझे बिल्कुल बधाई दे रहे हैं और आप हम हम, हम मालूम है कि हम अलग।
नहीं, मैंने बधाई दी आपको, बहुत बहुत बधाई आपको, आम आदमी पार्टी को बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद शादाब भाई, धन्यवाद धन्यवाद शादाब भाई। नहीं, मैं इसमें एक चीज कहना चाहूंगी, देखिए ये सत्य जीत गया या झूठ जीत गया, हम लोग इस तरह की राजनीति की बात नहीं करते। सिंपल है कि जातिवाद की राजनीति, सांप्रदायिकता की राजनीति, इस इस शुद्ध राजनीति को दिल्ली की जनता ने आज नकारा है। आज दिल्ली की जनता ने काम पर वोट दिया है। हमने एक बार भी हिंदू मुस्लिम या शाहीन बाग का जिक्र नहीं किया, कभी नाम नहीं लिया। हमारे मुख्यमंत्री जो केजरीवाल जी हैं, उन्होंने सिर्फ ये बोला कि अगर मैंने काम किया है तो मुझे वोट दीजिए, नहीं तो आप BJP को वोट दीजिए। इस डंके की चोट पे हमारे मुख्यमंत्री जनता के बीच में गए, अपने काम को लेकर गए। तो सीधी बात है, ये जो चुनाव है ये स्थानीय मुद्दों पर लड़ा गया, काम के ऊपर लड़ा गया और कहीं ना कहीं BJP जनता की नब्ज को समझने में नाकाम रही, इसलिए उनको इतनी बड़ी हार का सामना करना पड़ा।
अच्छा, एक बार का एक प्रश्न का मेरे उत्तर दे दीजिए।
ठीक है, हाँ ठीक है,
बधाई के बाद आप एक बात तो आपको बतानी पड़ेगी, जो कार्यकर्ता आपका फायर करते हुए पकड़ा गया और उसके फोटो भी जारी हुए संजय जी के साथ, तो आपको ये तो बताना पड़ेगा ना कि अगर आपका कार्यकर्ता वहां दिख रहा है, आप किनारा भी कर रहे हैं, आप शाहीन बाग का समर्थन भी कर रहे हैं, तो आज बताइए आप जीत गए हैं कि आप शाहीन बाग के साथ हैं कि शाहीन बाग के खिलाफ हैं?
चलो भाई, पंद्रह दिन पुराना मुद्दा है, ठीक है, एक
वैसे मैं कुछ बोलूं,
देखिए, मैं फिर इसमें कहना चाहूंगी, ये बहुत स्थानीय मुद्दों पर लड़ा हुआ चुनाव है।
सेकंड सर, जवाब आ जाए फिर हम बोल।
हमारे जो मुख्यमंत्री है केजरीवाल जी, उन्होंने बिल्कुल बहुत कई बार उनसे ये प्रश्न किया गया जो प्रश्न आप मुझसे कर रहे हैं, और उन्होंने सिंपली इस बात को ये करके बोला है कि देखिए ये स्थानीय मुद्दों का चुनाव है, जनता ने मुझे शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सड़कें ठीक करने के लिए, नालियां ठीक करने के लिए यहाँ का मुख्यमंत्री बनाया है। और ये जो शाहीन बाग का मुद्दा है ये नेशनल मुद्दा है, इस पे नेशनल जो पार्टी मतलब जो नेशनल अगर चुनाव होता है तब इस मुद्दे पर बात की जाएगी। और ये मुद्दा तो आम आदमी पार्टी का है ही नहीं। दिल्ली के चुनाव में शाहीन बाग आम आदमी आम आदमी पार्टी का मुद्दा कहीं रहा ही नहीं, तो इस मुद्दे पे हम कुछ कह ही नहीं सकते।
ठीक ठीक
हम ना शाहीन बाग के साथ है ना उनके खिलाफ हो।
मैं पवन जी पवन जी पवन नहीं पवन जी पवन जी एक बात रहती है, नहीं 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 है नहीं है, मैं सिर्फ इतना सर, मैं सिर्फ, अरे छोड़ दीजिए उसे, मैं सिर्फ मैं, मैं पवन जी सिर्फ इतनी बात कह रहा हूं, मेरी बात मेरी बात सर, मैं उस पर बोल ही नहीं रहा हूं, मैं उस पर बोल ही नहीं रहा हूं सर, मैं उस पर बोल ही, अरे पवन जी पवन जी इतना अतिक्रमण तो मत कीजिए, हम हार गए का मतलब ये थोड़ी आप हमारी आवाज भी दबा देंगे।
ठीक ठीक है शादाब भाई, शादाब भाई हो गया वो पंद्रह दिन पुराना, अरे पंद्रह दिन पुराना मसला है वो, पार्टी का कार्यकर्ता बना नहीं बना, हो गया हो गया सर, हो गया। नहीं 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 नहीं, आप जवाब आप दीजिए ना भाई जी, जवाब आप दीजिए ना। आम आदमी पार्टी को जश्न मनाएगी, जवाब आप देंगे। ठीक है सिंह साहब, आप क्या कहना चाह रहे हैं? ठीक है सर, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड, नहीं आपकी आवाज नहीं दबा रहे सर, ठीक है।
लोकतंत्र में इतना तो अन्याय मत कीजिए ना सर।
अरे सर आप आवाज आप दबाएंगे, हम कहां दबाएंगे?
आप आप सर ये ये तो कोई
सिंह साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं
तरीका नहीं हुआ ना,
एक सेकंड सर, एक सेकंड शादाब भाई, एक
शादाब भाई
अभी भी जवाब नहीं आ रहा आम आदमी पार्टी की तरफ से कि वोट भी ले लिया अब तो बता दो, अब तो माइनॉरिटीज का वोट भी ले लिया, अब तो क्लियर करो।
सेकंड, हो गया सर। अरे ठीक है, आप वो आप सवाल करेंगे, वो जवाब देगी नहीं देगी? ठीक है सर, डिबेट। अरे सर सुनिए ना शदाब भाई, सवाल पूछने का काम मेरा है सर, आप सब तो जवाब देंगे चारों के चारों। जी सिंह साहब।
सादाब भाई, सादाब भाई, अभी जब आपने गोली कांड का चर्चा किया तो उमस नहीं नहीं मैं एक, एक लाइन मैं मैं बोलना,
सर वो बहुत पुराना मसला हो गया, उसमें उसमें कई डिबेटें सब चैनलों पे हो गई हैं,
अरे
अरे सर हो रही
छोड़िए।
अभी भी जवाब नहीं आया
एक मिनट यार,
हाँ
सिंह साहब,
मैं मैं
हाँ,
उसमें तो इतना नहीं बता पा रहे।
बता रहा हूं तो सुनिए, एक मिनट सुनिए,
आज भी आम आदमी पार्टी की चुनाव जीत गए हैं,
एक सेकंड शदाब भाई, एक, हाँ
मैं
वोट ले लिए आपने माइनॉरिटीज के, अब तो बता दीजिए कि उनके साथ है कि नहीं है।
ठीक है, पच्चीस में उठाइए उस मुद्दे को, पच्चीस में, पच्चीस में, दो हजार पच्चीस में, ठीक है जल्दी से।
तो तो देखिए,
यही तो चालाकी कह रहे थे हम, यही चालाकी से जीती आप।
अरे सर हो गया सर, हाँ ठीक है सर, जनता का जनादेश है, उसको चालाकी से लूटा हुआ
आपने सादाब भाई
अरे आम आदमी पार्टी की चालाकी है, माइनॉरिटीज
जनादेश मत बताइए सर, ठीक है सर,
सुनिए एक मिनट,
का तो हमेशा बेवकूफ बना है।
बात करिए, एक सेकंड सर, एक सेकंड सर,
देखिए सादाब भाई एक बात समझिए, आज आपका बोलने का दिन नहीं है, पहली बात आप ये सोच लीजिए एक मिनट।
अरे हमारा हमेशा बोलने का दिन
एक सेकंड सर,
और आज
होगा अगर हम सत्ते पे होंगे तो।
अरे सुन लीजिए सर, अरे सर सुन लीजिए,
आज आप आज आप लॉज आज
नहीं, ये नहीं हो सकता। हमने
अरे सुन तो लीजिए,
आप
स्वीकार किया, अपनी कमियां स्वीकार करेंगे का मतलब यह
उनको अपनी बात रखने दीजिए ना शदाब भाई, ठीक है,
सुन मेरी बात, आज
नहीं होगा कि बोलने का दिन नहीं।
एक सेकंड, हाँ
आप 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 लॉजिकल और तथ्य के साथ कोई बात रखना चाहें तो जनता आपको सपोर्ट करेगी, अदरवाइज देख रही आठ का आंकड़ा और इतना जोर से बोलने की जरूरत नहीं, बगल में बासठ भी लिखा हुआ है।
हाँ
अरे कोई दिक्कत नहीं है, बासठ नहीं है सत्तर भी हो जाता तब भी आवाज, राष्ट्रभक्त की आवाज, जब दो पे हमारी संख्या थी तब भी हम इसी दम से बोलते थे।
ठीक है, एक सेकंड सर, अरे सर सुन लीजिए ना, ठीक है ठीक है, अरे तो सर उनकी बात तो आने दीजिए,
आज हम आज हम पूर्ण बहुमत की सरकार केंद्र में है, राज्य में, राज्यसभा में और लोकसभा में है, तब भी हमारी यही आवाज है।
आज सुन लीजिए मेरी मेरी अरे कुछ हम लोगों का सजेशन काम आ जाएगा, आप चिंता मत करिए।
हमारी आवाज कम नहीं कर सकते आप। नहीं, ये सजेशन कम से कम आप अपने पास रखिए।
नहीं नहीं मैं अपने पास क्यों रखूंगा, उतनी भी मारा सब ले रहे हैं।
हाँ, ये संभाल के रखिए आप, चिंता मत कीजिए, बाद में काम आएगा ये।
मैं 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 मेरे
राष्ट्रवादी मुद्दों पे हमारी आवाज हल्की हो जाए, इस मुद्दे, इस गलती से भी मत सोचिएगा ये बात।
देखो भाई एक चीज मैं बताऊं सादाब भाई, जब हम लोग बाहर जाते हैं ना तो भारत का ही पासपोर्ट दिखाते हैं, हृदय में भारत ही रहता है। आप उसको मत सिखाइए प्लीज, और सिखा सिखा के आप आठ पे चले गए।
ठीक बात है। राष्ट्रवाद आपको ठेके पे थोड़े ले रखा आपने, सब राष्ट्रवादी हैं, सब राष्ट्रवादी हैं, ठीक है सर, आप सर, ठीक है ठीक है सर, ठीक है सर, दिल्ली चुनाव हार गए, थोड़ा सुन भी लीजिए, औरंगजेब सुन लीजिए, ठीक है, हाँ कहाँ विनम्रता तो दिख भी नहीं रही सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक, कौन खिलवाड़ कर रहा है सर आपकी जरूरत सर, अपनी अपनी सब बात रख लीजिए सिंह साहब,
अरे हम आपको थोड़ी सिखा रहे हैं, हम अपनी बात को कह रहे हैं, आप ज्यादा टेंशन में मत लीजिए उस बात को ना। हम सुन रहे हैं बड़े आराम से, हम विनम्रता से हार को स्वीकार भी कर रहे हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि कोई विचारधारा के साथ भी खिलवाड़ होने देंगे।
मैं ये कहना चाह रहा हूं, देखिए दिल्ली का जो इलेक्शन है उसमें ये बात को एक मटेरियल था दिल्ली कि क्या BJP शहरी वोट को अपने पक्ष में नहीं कर पाती है, नंबर वन। आप गुजरात का इलेक्शन उठा के देखिए, BJP शहरों में, सूरत वगैरह का मैं थोड़ा नहीं बोलूंगा, जाके देखें पड़ताल करके, शहरों में इनके हारने की तादाद गांव की तुलना में ज्यादा रहती है। दिल्ली गांव का शहर नहीं है बल्कि शहरों का शहर है।
ठीक है।
और पढ़े लिखे लोगों का मैं इसलिए बोल रहा हूं कि लिटरेसी भी ठीक से मिलेगी, ट्रैफिक में मिलेगी, बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़े बड़े भवन भी मिलेंगे।
ठीक है।
अगर उन्होंने केजरीवाल को बासठ सीट दिया है तो कहीं ना कहीं BJP को ये सोचना पड़ेगा कि दिल्ली जैसी जगह पर जीतने के लिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं सत्ता में रहे हैं पहले, BJP को सत्ता में आने के लिए आपको दिल्ली जैसा चुनाव लड़ना पड़ेगा।
ठीक बात है।
आप झारखंड, पंजाब और ऐसा वहां, हालांकि वहां भी हार गए, लेकिन आप सोचे कि यहां वहां उत्तराखंड, यूपी की तरह चुनाव जीतेंगे दिल्ली में, तो आप नहीं।
तो दिल्ली ने चुनाव लड़ा तो सिंह साहब, मैं उदित भाई को भी चर्चा में लिया। उदित भाई, दिल्ली ने दिल्ली में BJP ने चुनाव दिल्ली जैसा लड़ा तो मनोज तिवारी जी को आगे कर दिया, पूर्वांचल का वोट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपने कहा कि केजरीवाल मुफ्त में फ्रीबीज बांट रहा है तो हम भी दो किलो आटा दे देंगे, बाद ही में सही कहा तो बची खुची में हमने शाहीन बाग में करंट लगवा देंगे कि भाई वोट ऐसा डालिए कि करंट वहां तक पहुंच जाए।
ये
फिर गोली मारो बोल दिया हमने, फिर और प्रवेश वर्मा जी और आगे बढ़ गए, फिर जावड़ेकर जी ने कुछ और बोल दिया, संयोग और प्रयोग भी हो गया, तो सब कुछ सारा तड़का तो लेकर के आ गए थे ना, बस एक चेहरा तो उस तरह से नहीं दे पाए।
पवन भाई, मैं
काम की बात तो नहीं कि हमारी एम सी डी ने दो हज़ार सत्रह से लेकर के या पूरे बारह साल से क्या काम किया, हम आपको बता देते हैं, यही तो बताना भूल गए।
पवन भाई मेरा मानना यह है कि इसी जनता ने मोदी जी को प्रचंड बहुमत से सात सीट जिता जिता करके, जिसमें कि आपकी शायद जमानत भी जब्त हो गई थी, और उन्होंने सेंटर में भेजा। अब सवाल ये बहुत बड़ा बहुत सात आठ महीने पहले भेजा है।
छप्पन दशमलव नौ फीसदी वोट देकर के सात आठ महीने पहले ही।
वो जनता अगर अपने उसको अपने मुख्यमंत्री को देखना चाहती है तो BJP को एक चेहरा देना चाहिए था। दो हज़ार पंद्रह में उन्होंने किरण बेदी जी को दिया, उसमें बहुत बुरी हार हुई, उसके बाद से वो डर गए।
हाँ आ रहे आ रहे शादाब भाई, हाँ
इधर केजरीवाल जी एक सशक्त रूप में एक आम, उन्होंने अपने को स्टैब्लिश कर लिया, एक आम जनमानस का नेता, ये बहुत बड़ी बात है।
ठीक है ठीक है
और ऐसे ही मोदी जी ने गुजरात में अपने को स्टैब्लिश करा था, वही दौर है, वही धीरे धीरे वही सेम चीज बढ़ रही है। मेरा कहना यह है कि मोदी जी को इसी दिल्ली की जनता ने वो बहुमत के साथ दिया, बहुमत के साथ भेजा
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, वही तो भाई वही हुआ ना कि जो Narendra Modi का देश में दो हज़ार चौदह के बाद दो हज़ार उन्नीस में जो टीना फैक्टर बना, there is no alternative.
ji. There is no alter, उन्होंने अपने को
ये जो मोदी का फैक्टर था कि विकल्प कोई है ही नहीं देश में Narendra Modi का, क्या आपको लगता है कि केजरीवाल ने भी कहा कि दिल्ली में there is no alternative of Arvind Kejriwal, वो टीना फैक्टर ने केजरीवाल ने दिल्ली में BJP को मात दे दी उसी फैक्टर से,
बिल्कुल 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 शीला दीक्षित जी पंद्रह साल राज करी, उन्होंने भी वो पंद्रह साल में तीन बार तीन बार उन्होंने भी वही करा।
वही टीना फैक्टर रहा उनका।
ऐसा कई जगह हमारे देश में हुआ है, कई राज्यों में हुआ है, लेकिन BJP एक चेहरा क्यों नहीं दे पाई, ये एक थोड़ा सा चिंता का विषय है।
ठीक है ठीक है, शादाब भाई क्यों चेहरा नहीं आप दे पाए? क्या आपकी लोकल लीडरशिप उस तरह की अब रही नहीं जो मदनलाल खुराना या साहिब सिंह वर्मा की होती थी, सुषमा स्वराज की जिस तरह से होती थी?
ये हमारी स्ट्रैटेजी का पार्ट था, लेकिन आपको एक बात समझनी पड़ेगी, मैं ये कह रहा हूं कई बार रणनीति फेल भी हो जाती है, कुछ कमियां रही हैं तभी चुनाव हारे हैं ना, लेकिन चालीस प्रतिशत वोट हमें मिला, Congress तो नौ प्रतिशत से साढ़े चार प्रतिशत पे आ गई।
ओके, रणनीति थी, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है
और हम ये कह रहे हैं कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं है, अगर ट्रायंगल गलती से थोड़ा सा Congress बना लेती तो सुपड़ा साफ हो गया था।
ठीक है ठीक है, पूछ लेते हैं पूछ लेते हैं पूछ लेते हैं ठीक है।
हम Congress को सरेंडर कर जाएगी इतना नहीं समझे थे, इसलिए शायद मुझे लगता है कि वो जीत गए।
हम चाहेंगे हमारे पी सी आर के सहयोगी Congress से भी कोई प्रवक्ता हमारे साथ जोड़े। उमा सिसोदिया जी का मैं कमेंट ले लेता हूं। उमा जी क्या कहेंगे, अब रणनीति क्या रहेगी? केजरीवाल जी ने कहा कि बहुत ज्यादा जिम्मेदारी आ गई है, आप फोन लाइन पर जुड़ी, काफी समय से इंतजार कर रही थी, क्या उत्तराखंड, क्या क्या दिल्ली से बाहर अब केजरीवाल निकलेंगे, आम आदमी आम आदमी पार्टी निकलेगी और राज्यों पे फोकस करेंगे आप लोग?
जी देखिए, मुझे पूरी उम्मीद है कि तीसरी बार जो दिल्ली की जनता ने केजरीवाल जी के ऊपर विश्वास जताया है और प्रचंड बहुमत के साथ उनको वहां की सत्ता दी है, तो पूरे देश से आवाजें उठने लगी हैं आम जनता की तरफ से कि केजरीवाल जैसा नेता, केजरीवाल जैसा नेतृत्व और केजरीवाल जैसी साफ सुथरी और शिक्षा और शिक्षा और स्वास्थ्य पर आधारित राजनीति इस समय पूरे देश में होनी चाहिए। आप चाहे तो उत्तराखंड में एक सर्वे कराकर आप देख सकते हैं कि जनता कितनी त्रस्त है यहाँ पर शिक्षा और स्वास्थ्य की सेवाओं को लेकर। तो जनता के लिए तो इस समय एक बहुत बड़ा ऑप्शन आम आदमी पार्टी के रूप में सामने आया है। और दिल्ली का जो चुनाव है ये सिर्फ BJP के लिए नहीं, ये आम आदमी पार्टी के लिए भी बहुत बड़ी संजीवनी का काम करेगा।
ठीक है,
और मुझे उम्मीद है कि पूरे देश में आम आदमी पार्टी आगे बढ़ेगी और केजरीवाल जी पूरे देश में आम आदमी पार्टी को आगे ले जाने का कार्य जरूर करेंगे।
ठीक है, ठीक है,
Welcome करते हैं उत्तराखंड के लिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। शादाब भाई, इसमें केजरीवाल की जीत में एक मैसेज भी तो है आप उत्तराखंड के लिए भी, क्योंकि आपकी यहां भी सरकार और बाकी राज्यों के दूसरे मुख्यमंत्री और आपकी पार्टी के मुख्यमंत्रियों के लिए भी, कि अगर कोई मुख्यमंत्री डिलीवरी करता है तो पब्लिक का उनको जन समर्थन भी मिलता है। क्या समझा जाए कि दो हज़ार बाईस में त्रिवेंद्र सिंह रावत को भी इसी तरह का जन समर्थन मिलेगा जिस तरह का दो हज़ार सत्रह में आप लोगों को मिला था? क्योंकि काम केजरीवाल का अगर बोलता है तो काम आपका भी तो यहां बोल सकता है।
नहीं नहीं, बिल्कुल आप इस बात को ठीक कह रहे हैं और आ, हमारी सरकारों में बिल्कुल लगातार ये कोशिशें हैं कि आप काम कीजिए, डिलीवर कीजिए, अब क्योंकि बहुत हो गया बातें, उसे राजनीति में आप सर मैं मैं सर मैं मैं कह रहा हूं ना, जब वहां Congress ने आदिवासी वर्सेस नॉन आदिवासी कर दिया और सर आपके सामने है चुनाव, आप झूठ नहीं बोल सकते, जा नहीं सकते।
हाँ, नहीं, झारखंड में नहीं चल पाए ना, ये काम बोलता है, झारखंड में आप हार गए। अच्छा, सारा काम है Congress कर दे रही है। हाँ हाँ, ठीक है,
उन्होंने शिबू सोरेन के बेटे को आगे करके और वहां कहा कि भाई आदिवासी के साथ है, आदिवासियों के साथ गलत हो रहा है, हमारी बातों को जो आ, हम उनके डेवलपमेंट की बात कर रहे थे, इन्होंने कहा सरकारें कब्जा कर रही हैं जमीनों पे, वो गलत फीड चला गया और हम उसे सोचा हल्के में ले गए और उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ा।
हाँ, ये भी गलत कर दिया। हाँ हाँ हाँ, हल्के हल्के में, ठीक ठीक है, ठीक है,
और कोई दिक्कत नहीं है, चुनाव मैंने कहा कि हारे जीते जाते हैं, लेकिन आप सत्ता में बने रहे। दूसरी बात, इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी चालीस प्रतिशत वोट के साथ बड़ी मजबूती से स्टैंड पे है और Congress बुझते हुए चिराग की तरह लगातार फड़फड़ा रही है।
ठीक है, हाँ
और जिस तरह से दिल्ली में डबल जीरो मिल गया, मैं भी सर यहां तो Congress ही है ना सर, मैं आया आऊंगा उस पर भी सर, लेकिन मैं इतना कह रहा हूं भारतीय जनता पार्टी में माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने उत्तराखंड के अंदर आप देखें तो पांच लाख की जो अटल आयुष्मान योजना चलाई है कि एक आम आदमी को वो ना Congress ना BJP ना हिंदू ना मुसलमान ना जात ना पात, हर व्यक्ति जो उत्तराखंडी है उसे हम पांच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस कवर दे रहे हैं।
हाँ। अब Congress से कोई, आपको Congress से कोई जुड़ेंगे अपने जवाब देने वाले, तब हम बात करेंगे ना सर। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है सिंह साहब, हाँ ठीक, हाँ ठीक है,
तो ये एक आम आदमी से जुड़ी हुई नीति है और लगातार और लगातार भारतीय जनता पार्टी की ये लाइन रही है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। Congress की प्रवक्ता गरिमा दसौनी जी हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ गई। काफी समय से हम कोशिश कर रहे थे Congress का पक्ष भी आए। गरिमा दसौनी जी, आपका स्वागत है। मैं एक छोटा सा सवाल सिंह साहब से लेकर के आपके पास आ रहा हूं, आप हमारे साथ रहिए। सिंह साहब, क्या आपको लगता है उत्तराखंड में भी जैसे देश में Narendra Modi के खिलाफ कोई नहीं, there is no alternative, टीना फैक्टर Narendra Modi के लिए उन्नीस में काम किया, बीस में केजरीवाल के लिए दिल्ली में इसी टीना फैक्टर ने काम किया। क्या आपको लगता है कि बाईस में त्रिवेंद्र सिंह रावत के लिए भी यही टीना फैक्टर काम करेगा? There is no alternative of Trivendra Singh Rawat in Uttarakhand. आपको लगता है जो शादाब भाई कह रहे हैं हमने ये किया, हेल्थ किया और दूसरे सेक्टर्स में काम किया?
देखिए, मैं इसको खारिज करता हूं इस बात को। उसका कारण है कि विकास अगर दिल्ली के लोगों को दिखता है तो उत्तराखंड के लोगों को क्यों नहीं दिखता है? दो हज़ार सत्रह मार्च से आपकी सरकार है, मार्च आ रहा है, तीन साल हो रहा है।
लगातार सारे चुनाव
आप
एक सेकंड, एक सेकंड,
जीते हैं हमने।
आप मेरी बात सुनिए, आप चुनाव पे सर मत जाइए।
आ जाए बात फिर काउंटर कर लीजिएगा।
देखिए, बासठ सीट पाने पर भी आपको विश्वास नहीं है, आप सत्तावन पाए थे, अपने पे विश्वास दूसरे पे नहीं करेंगे तो उसका विकास का वोट है तो आपका भी विकास का ही वोट रहा होगा, मैं इससे सहमत हूं।
हाँ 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 हाँ,
लेकिन हकीकत है कि विकास के बाद जो विकास की परत चढ़ानी है, आपने जो अठारह मार्च दो हज़ार सत्रह से विकास की परत चढ़ानी शुरू की, वो कहां तक पहुंची ये दो हज़ार बाईस में
वो आपको लगता है कि वो अभी दिखना बाकी है?
बिल्कुल दिखना बाकी है।
हाँ,
कारण उसका है, उसका कारण है ना, उसका कारण उसका कारण है कि जितने आपने इश्यूज लिए हैं उसके रिपोर्ट कार्ड के साथ साथ जनता के भी चश्मे से वो चीजें दिखें।
जल्दी से सर, गरिमा दसौनी के पास जाना है मुझे। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। गरिमा दसौनी जी, मैडम दिल्ली पे पहली प्रतिक्रिया आपकी ले लूं, फिर उत्तराखंड पे भी आएंगे, आप देर से जुड़िए। क्या वजह रही दिल्ली में कि ज्यादातर सीटों पे जमानत जब्त होने की नौबत उस पार्टी की आ गई जिसने दिल्ली में पंद्रह साल सरकार चलाई? शादाब शम्स कह रहे हैं कि Congress ने वॉकओवर दे दिया आम आदमी पार्टी को, वरना हम अगर थोड़ा वोट Congress ले लेती तो हम आम आदमी पार्टी को हरा भी देते।
देखिए, मुझे लगता है कि Congress ने बहुत अच्छा चुनाव लड़ा है, इसमें कोई निराश होने की जरूरत Congress पार्टी के न कार्यकर्ताओं को है न नेताओं को है। अच्छी बात इस पूरे चुनाव में निकलकर ये आई है कि भाजपा जैसी फिरका परस्त ताकतें सत्ता से दूर रही। हमारे लिए यह बहुत संतोष की बात है कि जिन लोगों ने दिल्ली को बांटने की कोशिश करी, शाहीन बाग के नाम पर जिनने राज, राजनीति करने की कोशिश करी, ये जनता का करारा तमाचा उन सारे सांप्रदायिक लोगों को है जिन्होंने इस देश को सांप्रदायिकता के नाम पर बांटने का काम शुरू कर रखा है। इसलिए मुझे लगता है कि जो जनादेश है उसका हमें सम्मान करना चाहिए।
तमाचा तो आप पर भी है, तमाचा तो Congress पर भी है। गरिमा जी, मैडम मैडम सुन लीजिए ना, मैडम सुन लीजिए ना, BJP अगर सात आठ सीट जीतती है तो ठीक है, वो हारी, तमाचा उस पर भी है, लेकिन Congress अगर जीरो सीट जीत पाती है तो तमाचा तो उसके लिए भी है ना मैडम, जनता का तो।
जी देखिए देखिए कई चीजें कई चीजें स्क्रीन पर बोलने वाली नहीं होती हैं पवन जी। मुझे लगता है कि आपको समझना चाहिए कि कई चीजें रणनीति का भी हिस्सा होती है और राजनीति में रणनीति एक बहुत बड़ा अपना महत्व रखती है।
ओके, हाँ ठीक है, ठीक है,
और हम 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 जो चाहते थे वो आखिर मुझे लगता है कि दिल्ली की जनता ने ये बहुत बड़ा एक संदेश देने का काम पूरे देश को किया है कि कितना भी विकास के मुद्दों पर तो भाजपा चुनाव कभी लड़ती ही नहीं थी और ना लड़ती है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
जब भी जिस भी प्रदेश में चुनाव होते हैं वहां पर इतने बड़े बड़े दावे और वादे किए जाते हैं, वो सारे भाजपा शासित प्रदेशों में क्यों नहीं हो रहा है?
ठीक है मैडम, ठीक है मैडम, खुद का घर जला करके जहां को रोशन करने हम लोग चले थे। शादाब भाई, शादाब भाई कुछ कहना चाह रहे, सुन लीजिए गरिमा जी।
वो फ्री का बिजली, वो फ्री का पानी और भाजपा शासित प्रदेशों में आप क्यों नहीं बांट रहे हैं जो आप दिल्ली के जनता से वादा कर रहे हैं?
ठीक है, ठीक है मैडम, ठीक है मैडम। शादाब शम्स का हर दूसरा शब्द Congress होता है और आपका हर दूसरा शब्द भाजपा है मैडम।
कहने का मतलब है यह चुनाव भाजपा ने विकास के नाम पर नहीं लड़ा, ये धर्म और जाति के नाम पर लड़ा, देश को बांटने का काम किया।
हम आईना कब देखेंगे, आत्मविश्लेषण कब करेंगे? ठीक है, ठीक है गरिमा जी, आप रहिए हमारे साथ, डिबेट अभी खत्म नहीं होने वाली, आप पूरी बात अभी बोलेंगी, थोड़ा रुक जाइए, धीरज रखिए, पानी पी लीजिए।
जनता ने उनको संदेश दे दिया है और उनको ही नहीं पूरे देश की जनता को संदेश दे दिया है।
शादाब शम्स से कुछ कह रहे हैं, उसके बाद उदित खिलडिया जी के पास जाऊंगा। शादाब भाई जल्दी से, वो तो कह रहे हैं कि उनकी रणनीति कामयाब हुई और कई बार राजनीति में हार जीत के अलावा रणनीति मायने रखती है, उनको संतोष है कि उन्होंने आप लोगों को दिल्ली पे कब्जा करने से हरवा दिया, रुकवा दिया है।
आ, तो क्या ये माना जाए, गरिमा जी बताएं कि दिल्ली में Congress, दिल्ली के लोगों ने Congress को नकारा है या Congress ने ये आम आदमी पार्टी को वॉक ओवर दिया है? भाई दो में से एक काम तो हुआ है ना, तो Congress बताए, भागने से तो काम नहीं चलेगा। आपका तो जीरो बटा सन्नाटा कर दिया, और इसका मतलब ये माना जाए कि देश की जनता Congress को पूरी तरह से नकार रही है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल शाहीन बाग नहीं गए।
तो पहली बार जीरो थोड़ी, दूसरी बार जीरो मिला है उनको, तो दूसरी बार जीरो मिल गया है।
सर मेरी बात मेरी बात पूरी कर लीजिएगा। सर मैं कह रहा हूं कि शाहीन बाग Arvind Kejriwal नहीं गए, लेकिन Congress के नेता गए, तो क्या बाकी अदर्स ने भी, माइनॉरिटी ने तो नकार ही दिया इन्हें, जहां ये गए थे उन्होंने भी नकारा और बाकी लोगों ने भी नकार दिया, तो क्या देश ने नकार दिया है क्या Congress?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जवाब ले गरिमा जी जल्दी से।
नहीं, देखिए शादाब शम्स जी से मैं वही बात कहना चाहती हूँ कि आपको जवाब देने की जरूरत कि हमने आप आम आदमी पार्टी को वॉकओवर दिया या नहीं दिया, ना हम आंसरेबल शादाब शम्स जी को है ना इनकी पार्टी को, और मुझे लगता है किसी को भी नहीं है। Congress पार्टी को अपना स्टैंड क्लियर करने की जरूरत किसी को भी नहीं है।
ठीक है, ठीक
और जो जनादेश है वो एक करारा तमाचा है भाजपा के मुंह पर। और मैं कहना चाहती हूँ कि
ठीक है, सही बात है,
ये ऐसा स्टैंड
आप इतनी बड़ी बड़ी
मर्जी है,
ऐसे
बातें करने,
मर्जी है।
ही इसी तरह से
एक
आप आप जो है
स्टैंड
सेकंड सर, एक सेकंड सर,
दहाई का
अपना संभाल के रखिए।
एक सेकंड, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है गरिमा जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
आंकड़ा भी नहीं पार कर पाए हैं, उसके बाद आप इतनी बड़े यहाँ पर आ, जी।
चालीस प्रतिशत वोट मिला हमें, चालीस परसेंट, और नेता प्रतिपक्ष हमारा बन ही जाएगा क्योंकि सात सीटें हमारे पास आ गई हैं।
ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड शादाब भाई, एक सेकंड, एक सेकंड भाई, झगड़ा शादाब भाई, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड शादाब भाई जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये अच्छा, ये अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दो हजार पच्चीस
घबराइए मत आप, इस बार नेता प्रतिपक्ष और अगली बार सत्ता पक्ष, चिंता मत कीजिए। <laughs> नहीं, इस बार लीडर ऑफ ऑपोजिशन हमारा रहेगा, अगली बार पोजीशन में आ जाएंगे सर, घबराइए मत बिल्कुल, हम आगे बढ़ रहे हैं।
ठीक है, अरे ठीक है सर, ठीक है। उदित भाई, उदित भाई एक सेकंड, उदित भाई ये बढ़िया तरीका है, आप सुन रहे हैं, यही स्टैंड आएगा। मैं इसी की पूरी दोपहर से मैं यही मानना था कि BJP की यही लाइन रहेगी, भाई हमको संतुष्टि है कि हम तो नेता प्रतिपक्ष भी बना लेंगे, सात आठ सीट जीत गए। देखिए Congress का तो बंटाधार हो गया।
Congress का तो कहीं हर जगह बंटाधार है।
एक सेकंड सुनिए, एक सेकंड सर सुन लीजिए ना। Congress ये कह रही साहब हम तो रणनीतिक तौर पे चल रहे थे, चुनाव हमको कोई मुख्यमंत्री थोड़े बनाना था, हमको तो BJP का बंटाधार करवाना था, उसमें हम कामयाब रहे। क्या आपको लगता है अपना घर जला के जहां को रोशन करने Congress चली है, उस राज्य में जहां उनकी सरकार तीन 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 टर्म रहती है, जहां लोकसभा चुनाव में छह महीने पहले वो नंबर टू की पार्टी थी, उसको बाईस परसेंट से ज्यादा वोट मिला था, केजरीवाल तीसरे नंबर पे थे। ये खुशफहमी किस तरह की है? आप बिहार में जाएंगे, आप लालू यादव के बेटे के लिए आप अपना घर छोड़ देंगे, आप यूपी में आएंगे मायावती या अखिलेश के लिए अपना घर छोड़ देंगे, आप हेमंत सोरेन के लिए झारखंड छोड़ देंगे, आप शिवसेना के लिए, एन सी पी के लिए महाराष्ट्र छोड़ देंगे। छोड़ते रहिए फिर तो।
पवन भाई, Congress के लिए ये इस वक्त बहुत दुविधा का समय चल रहा है। उनकी समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या करें क्या ना करें। इनके पास एक चेहरा था, शीला दीक्षित जी, वो बेचारी चली गई, उसके बाद कोई दूसरा लाइन इनका डेवलप नहीं हो पाया। जहां तक शादाब भाई की बात है, मैं मैं इस बात से सहमत नहीं हूं कि भाई वॉक ओवर दे दिया। अरे इनके वॉक ओवर देने से क्या फर्क पड़ता है, आपकी तो पार्टी मजबूत है ना, आप तो अपने काम पे करिए।
हाँ यस भाई, पचास परसेंट वोट की रणनीति बनाते हैं अमित शाह जी, आप तो पचास परसेंट अपना वोट लीजिए, फिर Congress आम आदमी पार्टी क्या कर रहे हैं
इनके Congress के वॉक ओवर देने न देने से क्या, हाँ
रह गए सर दस
करने दीजिए।
उससे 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 क्या उससे क्या फर्क पड़ रहा है, उससे क्या फर्क पड़ रहा है।
परसेंट से हार गए, मान लिया हमने, स्वीकार कर लिया सर, हमने मान लिया।
लेकिन जो स्ट्रैटेजी केजरीवाल जी ने इस वक्त अपने चुनाव में लगाई, वही शायद मैं अगर पीछे जाता हूं देखता हूं तो गुजरात में मोदी जी भी वैसे ही चले, उसी स्टाइल से चले। इन्होंने अपने को एक डेवलपमेंट पुरुष के नाम से और एक आम जनमानस के नाम से, आम जनमानस नेता के नाम से अपने को स्टेब्लिश कर लिया है।
ठीक है, तो विकास की पटरी से विकास की पटरी से दिल्ली में BJP उतर कैसे जाती है?
पवन भाई मेरा एक प्रश्न आपसे है,
अब ये मेरी भी समझ, देखिए मैं पवन भाई मैं आपको
पवन भाई मेरा आपसे एक प्रश्न है,
एक सेकंड सर, एक हाँ
एक बात बताऊं, बहुत बहुत महत्वपूर्ण,
आप पूछ लेंगे आगे तो
हाँ
ये ये
मेरा काम आता है।
एक एक हाँ हाँ
शायद शादाब भाई भी इनको सुनना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने दिल्ली में जाके देखा, क्योंकि मेरा एक घर दिल्ली में भी है और मेरी माँ वहां रहती हैं।
हाँ
मैंने मोदी जी ने एक बहुत बड़ा काम करा था, ऐसा नहीं है कि नहीं करा।
हाँ
चालीस लाख जो अवैध कॉलोनियां थी उनको उन्होंने वैध कर दिया।
ठीक है, उनको लीगलाइज कर दिया, उनको हक दे दिया, उस मुद्दे को भी भुना नहीं पाए,
यानी आप समझ रहे हैं, वसंत कुंज में वसंत कुंज में अगर एक किसी गरीब का घर पचास स्क्वायर मीटर का है या पचास गज का है, उसकी जो सर्कल रेट है वो साठ हजार रुपए सत्तर हजार रुपए गज है। यानी वो आज की रेट में करीब करीब तीस पैंतीस लाख रुपए का घर हो गया उसका। ये BJP के अंदर कोई कमी थी उनके,
यानी कि स्थानीय मुद्दे छोड़ दिए, स्थानीय लीडरशिप नहीं दे पाए, तो इस बड़े इस बड़े मसले को भी इनकैश नहीं करा पाए।
वो स्थानीय मुद्दे छोड़ दिए। ये बहुत बड़ा उनके पास एक, ये इनकैश नहीं करा पाई, ये बहुत बड़ा मुद्दा था।
और केजरीवाल ने केजरीवाल ने हर मुद्दे को इनकैश भी कराया, लोगों के बीच रहा, स्थानीय मुद्दों पर जुड़े रहे, तो उसका फायदा मिला। सिंह साहब, मेरा आपसे सवाल है, क्या आपको लगता है कि Congress जो कहती है, गरिमा जी कहती है, कहना बहुत आसान है कि साहब हमने तो एक रणनीति बनाई थी, वो रणनीति यही है जो टीवी स्क्रीन पे बता नहीं सकती कि साहब वहां BJP भगवा नहीं लहराए, कल को अखबार में टीवी में देखने को नहीं मिले कि एक राज्य और BJP का हुआ, तो कम से कम इसी में संतोष कर लेंगे, चलो BJP के हिस्से नहीं आया। लेकिन आप ऐसे कैसे करें, कल को ममता बनर्जी कहेगी ठीक है Congress बंगाल छोड़ दे हमारे लिए, नहीं तो BJP आ जाएगी। अखिलेश यादव मायावती कहेंगे Congress यूपी छोड़ दे वरना BJP आ जाएगी, आई रखी है वहां पे तो दोबारा आ जाएगी। बिहार में तेजस्वी यादव कहेंगे, तो क्या ये रणनीति ठीक है Congress की? या आपको लगता है Congress को खम ठोक के लड़ना चाहिए था, अपनी जमीन दूसरों को देना घाटे का सौदा है?
देखिए, पॉलिटिकली जो है Congress के सामने दुविधा ये है कि उसका कोई भी नैरेटिव, चाहे उत्तर प्रदेश हो, उत्तराखंड को देख लीजिए, आप झारखंड कहीं भी देख लीजिए, जहाँ पर इनका आप हरियाणा भी देख सकते हैं, दिल्ली में तो दिख ही रहा है साफ साफ, नहीं चल पाता है। नहीं चल पाने की स्थिति में व्यक्ति देखता है कि कौन हमको मुक्त करने निकला था, इनको मुक्त करने निकले थे भाजपा के लोग। तो भाजपा का सत्ता में नहीं होना अर्ध सत्य यह है कि Congress अपने को जीती हुई महसूस करती है। जीरो पर ये इसलिए थोड़े सेटिस्फाइड हैं।
जमानतें जब्त करा के भी हम जीता हुआ महसूस करेंगे।
मैं मैं संतुष्टि की दृष्टि से बोल रहा हूं कि मन से अपना जीता हुआ महसूस।
हाँ
जीरो आठ बासठ BJP यहाँ सबसे असंतुष्ट है, लेकिन उससे भी कम असंतुष्ट यहाँ Congress मिलेगी।
नहीं, BJP तो सिंह साहब कल ये कहेगी ना साहब एम सी डी हमारे पास है, Narendra Modi के नाम नाम पे सातों एम पी हमारे पास हैं, वोट परसेंटेज हमारा चार छह परसेंट और बढ़ गया है, एम एल ए हमारे तीन थे आठ हो जाएंगे, सात हो जाएंगे।
मैं मैं आपसे
तो दिल को बहलाने के लिए कुछ ख्याल तो है BJP के पास।
मैं आपसे नहीं नहीं मैं मैं मैंने क्या कहा ना सर कि Congress की स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही है, तो लास्ट जैसे जैसे इलेक्शन नजदीक आता है ये अपने स्ट्रेटजी में अपनी स्ट्रेटजी रखते हुए दूसरे की स्ट्रेटजी को सफल करा देता है।
Congress दिल कैसे बहलाएगी? दिल्ली की जनता में अपने काडर को जवाब क्या देगी? हाँ, यानी BJP की हार में हमारी जीत है, ये मोटा मोटी है।
ये मैं कह सकता हूं कि स्थानीय दलों की जीत में अपनी जीत खोजने लगती है।
ठीक है, हाँ हाँ, शादा शादा भाई, हाँ सवाल बहुत पूछते हैं आप, जवाब नहीं देते हैं।
मैं मेरे दो प्रश्न हैं, आम आदमी पार्टी से भी, आम आदमी पार्टी से भी और Congress से भी।
ठीक है,
भाई अभी थोड़े दिन पहले जरा सा ये पता चला कि वोट ऑफ परसेंटेज बढ़ गया और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जा सकता है और हम जीत सकते हैं, तो इन्होंने ई वी एम पे दावा कर दिया, ई वी एम गड़बड़ा गई, कर दिया होगा हेरा फेरी।
हाँ,
भाई अब तो जीत गए, अब तो तसल्ली हो गई कि ई वी एम ठीक है।
अब ई वी एम की इज्जत बच गई भाई जी, बच गई।
एक एक सर एक मिनट, दूसरी बात हम ये कह रहे हैं, या अगर हम आज ये कहें कि ई वी एम, तो भैया तुम दिखा रहे थे आम आदमी पार्टी के लोग कि देखो ऐसे जाता है बटन, ऐसे दबता है, जब चुनाव आयोग ने बुलाया तो ई वी एम को आप वहां चैलेंज करने नहीं गए।
हाँ ठीक है, ठीक है, कहना क्या चाह रहे सर?
तो क्या अभी ये माना जाए कि टेम्परिंग कहीं आम आदमी पार्टी ने तो नहीं कर दी?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, कि Congress से क्या पूछ रहे हैं, Congress से क्या पूछ रहे हैं?
क्या आज हम ही आरोप लगाएं कि आम आदमी पार्टी, सर मैं यही, Congress तो सहयोगी है ना, वॉकओवर देने वाला है, तो क्या आज भी सवाल उठाएंगे क्या?
हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। गरिमा जी, गरिमा जी बता दीजिए, अब तो ई वी एम की इज्जत बच गई, अब तो ई वी एम सेफ है। शादा भाई जानना चाह रहे हैं आपसे।
नहीं, मैं फिर वही कहूंगी पवन जी, ई वी एम में खराबी है या नहीं है ये बात की बात है, लेकिन अगर विपक्षी दलों को या सारे दलों को, आप देखिए कितनी बड़ी संख्या है उन दलों की जिनको आपत्ति है ई वी एम के यूसेज से, तो लोकतंत्र मजबूत तब होगा जब सब लोगों को कॉन्फिडेंस
एक सेकंड,
हाँ
होगा अपने अपने चुनावी पूरे प्रक्रिया पे।
ठीक है,
अगर नहीं कॉन्फिडेंस है, उनको नहीं समझ में आ रहा है वो, तो मुझे लगता है कि उसमें कुछ बदलाव किए जाने की जरूरत है, संशोधन किए जाने की जरूरत है जनता की डिमांड पर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि सबसे ज्यादा जीत हमेशा पवन जी जरूरी नहीं होती है, जीत से बड़ा है देश।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, गरिमा जी, गरिमा जी, ठीक है, गरिमा जी,
अगर देश हमको भाजपा के हाथों में खतरे में दिखाई पड़ रहा है तो निश्चित तौर पर हम इस जनादेश को स्वीकार करते हैं और सम्मान करते हैं, क्योंकि भाजपा के हाथों में देश।
ठीक है मैडम, अच्छी बात है, फिलोसॉफिकल हो गए आप लोग पॉलिटिक्स छोड़ करके। ठीक है ठीक है गरिमा जी, उमा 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 सिसोदिया जी भी हमारे साथ है, काफी देर से वो इंतजार कर रही हैं, ये सवाल उनसे भी पूछा गया है। एक सेकंड, उमा सिसोदिया जी भी हमारे साथ काफी समय से फोन लाइन पे, उनसे भी शादाब भाई ने आम आदमी पार्टी से पूछा है। उमा सिसोदिया जी, आप लोगों ने जरा सा जरा सा BJP के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने कहा साहब अड़तालीस सीट हम जीत रहे हैं, सारे जो एग्जिट पोल है फेल हो जाएंगे, मेरे ट्वीट की फोटोकॉपी लेके रख लीजिए। जरा सा कॉन्फिडेंस दिखाया क्या? आम आदमी पार्टी से संजय सिंह ने तुरंत कहीं से फोटो वोटो अरेंज करा के कहा साहब ईवीएम में टेम्परिंग हो रही है, गड़बड़ हो रही है। अब तो ईवीएम सेफ है मैडम, माने दोबारा आपको इतना बड़ा छप्पर फाड़ के बहुमत मिल गया इसी ईवीएम से।
देखिए, इसमें मैं बिल्कुल ये कहना चाहूंगी, जो इनकी BJP की जो टैगलाइन होती है कि मोदी है तो मुमकिन है, ये लोग इतनी धूर्तता की और श्रूड राजनीति पूरे देश में कर रहे हैं, जातिवाद की, सांप्रदायिकता की, और साम दाम दंड भेद कुछ भी करिए सत्ता चाहिए।
नहीं नहीं
उत्तर दीजिए ना।
ये पुलवामा का अटैक करा देते हैं सर लोकसभा का चुनाव जीतने के लिए, तो मैं इनसे क्या आशा कर सकती हूँ कि ये ईवीएम में टेम्परिंग नहीं करेंगे।
नहीं, एक
वो तो ये
ये ये तो
ये देखिए,
समझिए कि हमारे आम
मैडम, ये तो सब
ये देखिए,
आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं
विवादित बातें हैं मैडम।
ये विरोध था, ये विरोध था आम आदमी, ये राष्ट्र की, ये सेना के ऊपर सवाल उठा देते हैं।
वो इतने वो इतने उत्साहित।
हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं, हम इनके टेम्परिंग में आ गए, हम इनके जाल में आ गए, ये गलती हो गई हमसे सर, यही गलती हो गई, यही हार का कारण रहा, यही हार का कारण रहा कि ये हम मासूमियत में इन्हें बताते रह गए जनता को कि ये दो चेहरा है, ये पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं, ये सेना पे सवाल उठाते हैं।
कितने मासूम हैं आप लोग शादाब भाई, सब मत करिए, पार्टी के लोग देख रहे होंगे तो आपको गुस्सा करेंगे कि हमको जाल में कोई लपेट देगा। हाँ, ये चिड़िया है क्या उदित की? BJP जाल में फंस गई। ठीक है ठीक है ठीक है सर, अब रहने दीजिए। अरे सर ये भारत पाकिस्तान, ये ये कपिल मिश्रा करके चला गया सर, छोड़ दीजिए प्लीज उदित भाई।
अब ये ईवीएम की बात नहीं करेंगे, अब नहीं बात करेंगे ईवीएम की। हार
ज्यादा भाई
ठीक है ठीक
जाते हैं तो
बौखलाइए मत,
है ठीक है
ईवीएम पे ठीकरा था,
बौखलाइए मत, आप
सर, ठीक है
जीत गए
लोगों के सामने
ठीक है सर,
तो ईवीएम
बिहार का चुनाव
ठीक है
बेहतर।
है, बेटर है
ठीक है, सुन लीजिए
ये
कि आप बौखलाइए
उनकी बात,
ये चरित्र है इनका,
मत, सर बिहार का
उनकी बात भी सुन लीजिए।
ये
चुनाव लड़े।
ठीक है, एक सेकंड एक सेकंड,
चरित्र है इनका।
शादाब भाई बिल्कुल मत बौखलाइए, बिहार का चुनाव है और भगवान के लिए, अल्लाह के लिए वहाँ पर आप हिंदू मुस्लिम की राजनीति ना करिए, वहाँ पर आप काम के ऊपर बात कीजिए, वहाँ पर आप
ठीक है ठीक है ठीक है, ठीक बात है, ठीक है ठीक है ठीक है
अरे तो बताइए ना, हम ये कह रहे हैं आपको, ये तो बताइए ईवीएम सही है कि नहीं भाई,
पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मैच की बात ना करिए।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सर।
ये तो बताना पड़ेगा ना।
सर
कोशिश
ईवीएम तो बता
सर
तो आप लोगों
दीजिए।
ईवीएम तो ऐसी सर, ईवीएम की स्थिति ऐसी है ना, आडवा।
ने बहुत की शादाब भाई, कोशिश आप लोगों ने बहुत की, ये तो आम आदमी आम आदमी पार्टी के
ठीक
ये देखिए,
कार्यकर्ता थे जो चौबीस
ठीक है, नहीं
ये देखिए,
घंटे वहां पर बैठे
नहीं मैडम छोड़िए
हद है,
रहे और उनकी मॉनिटरिंग की।
छोड़िए मैडम, छोड़िए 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 सर, ठीक है, एक सेकंड सर, ये ये ठीक है, ये ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ दो हज़ार नौ में आडवाणी जी भी ऐसा ही कह रहे थे सर, यही तो है, जो हारेगा वो ईवीएम के से फोड़ेगा।
हद है। अब हम तो ये कह रहे आपने की है टेम्परिंग, अब अब टेम्परिंग की है आम आदमी पार्टी ने। आप जो जीते हैं ये फर्जी तरीके से जीते हैं, ईवीएम के चक्कर में जीते हैं। तो आप अपनी हार को जीत को जीत ना माने, इसे हार माने, ईवीएम का खेल माने।
ठीक है, लीजिए उदित भाई, एक सेकंड सर, एक सेकंड उदित भाई, ये बढ़िया, छोड़िए, हम ईवीएम की कथा तो सर अनंत कथा है, जो हारेगा वो ईवीएम के सिर अपनी हार का ठीकरा फोड़ेगा, हम मुद्दे पे रहते हैं। क्या आपको लगता है कि अब दिल्ली के बाद केजरीवाल निकलेंगे बिहार की तरफ, कहा जा रहा है पीके भी एक एक की जीत में हिस्सेदार रहे, तो क्या बिहार में नए ऑल्टरनेटिव की तैयारी होगी क्या? क्या पीके को वहां पे प्रशांत किशोर को लॉन्च किया जाएगा क्या? या केजरीवाल खुद बिहार जाएंगे क्या? या फिर बिहार में नीतीश कुमार की BJP से बार्गेन लेवल बढ़ गया है, क्योंकि BJP को चुनाव दर चुनाव झटके राज्यों में खाने पड़ रहे हैं, भले मोदी दो हज़ार उन्नीस में और ज्यादा ताकतवर होकर के लौट के आ गए हो।
पवन भाई, मुझे नहीं लगता कि इस बार केजरीवाल जी पिछली बार जैसी गलती करेंगे, इतनी जल्दी अपने प्रदेश से बाहर जाना चाहेंगे।
हाँ,
अभी दिल्ली में भविष्य में लोकल चुनाव भी हैं, एम सी डी के चुनाव हैं, और वो उसको पूरा कब्जा लेना चाहेंगे क्योंकि एम सी डी की स्थिति बुरी है।
एम सी डी का चुनाव भी है बाईस में,
उनका ये कहना है कि एम सी डी उस तरीके से काम नहीं कर पा रही जैसे उसको करना चाहिए था।
लेकिन सत्रह में फेल हो गए थे, BJP फिर जीत गई थी।
हाँ, वो BJP जीती है, लेकिन इस बार इस बार और ताकत से लगेंगे।
अब आपको लगता है और ताकत से लगेंगे? ठीक है, हाँ,
लेकिन केजरीवाल जी ऐसी मुझे नहीं लगता किसी बड़े स्टेट में जाएंगे। हाँ, हो सकता है वो छोटे स्टेट उत्तराखंड की ओर आए, कहीं पर आए, छोटे कहीं हो सकता है।
अच्छा, आपको लगता है उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड में क्या संभावना है आपको लगता है यहां तो?
अब वो तो अभी तो अभी
क्योंकि यहां पे तो शादाब भाई और गरिमा दसौनी में ही आमने सामने की टक्कर है अब तक Congress BJP में। आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी थर्ड ऑल्टरनेटिव बन पाएगा? उमा सिसोदिया आम आदमी पार्टी के लिए यहां पे कुछ संभावना है उत्तराखंड में?
देखिए, दो साल अभी बचे हैं यहाँ के चुनाव में, और दो साल में और एक डेढ़ साल में केजरीवाल दिल्ली में क्या देते हैं वो ज्यादा जरूरी है।
बहुत मुश्किल डेढ़ साल है सर अब तो। हाँ, ओके,
अगर वो कुछ लुभावने चीजें जनमानस के लिए कर सकते हैं तो शायद हो सकता है कि यहाँ की कुछ जनता को जो हो सकता है अभी दुखी है, जो
यानी कि आपको लगता है कि अगर आम आदमी पार्टी दिल्ली के अपने सक्सेस प्लान को लेकर यहां आएगी तो उनके लिए कुछ जमीन बन सकती है?
बिल्कुल बन सकती है, ऐसा नहीं है कहीं भी वो किसी भी स्टेट में जाएंगे, लेकिन अभी उनको अपना प्रूव करना पड़ेगा।
सिंह साहब, हाँ हाँ, लेकिन वो पंजाब गए तो थे, पंजाब गए तो थे, वहां बीस विधायक जीत गए थे, चार सांसद जीत के संभाल के नहीं रख पाए।
मैंने आपको पहले कहा वो नहीं रख पाए, वो बड़े
हरियाणा में गए तो थे वो, शादाब भाई की जो आज की सहयोगी जे जे पी के साथ गठबंधन किया तो था, उनको क्या मिला? कुछ नहीं मिला।
पा, पा, पार्टी पा, पार्टी नई थी, एक नया उनमें जोश था, उन्हें लगा कि शायद हम इसको पूरा कर देंगे।
महाराष्ट्र गए थे, गोवा गए थे। अब आप ओके, ठीक है ठीक है, यानी आपको लगता है कि जो वैकल्पिक जो राजनीति Narendra Modi के खिलाफ एक वैकल्पिक चेहरा बनने की बात, उस उस फिगर में भी, नेशनल फ्रेम में भी केजरीवाल अब आएंगे, उस पर पुनर्विचार होगा।
अभी ये मैच्योर, क्योंकि आप सारे स्टेटमेंट अगर देखेंगे केजरीवाल जी के, पवन भाई बासठ सीट लाना इतने बड़े कैंपेन के खिलाफ यह आसान नहीं है।
ठीक है ठीक है, गहरी पकड़ है, बहुत गहरी पकड़ है।
इसका मतलब जनमानस ने उनको माना है, मैं माना है उनको माना है।
ठीक है ठीक है सिंह साहब, हाँ हाँ
लेकिन आज भी अगर दिल्ली में, अगर मेरा मानना है पार्लियामेंट चुनाव होगा तो रिजल्ट मोदी जी के ही पक्ष में जाएगा।
हाँ, वही है, टीना फैक्टर काम करता है, जिस पे पब्लिक का ट्रस्ट है उसके अलावा फिर वो किसी को बर्दाश्त नहीं करती है।
वो हर जगह उन्होंने अपना ट्रस्ट कर लिया है।
लेकिन दिल्ली में BJP इसी फैक्टर को समझने में चूक कर गई। सिंह साहब, क्या आपको लगता है उत्तराखंड फर्टाइल है क्या तीसरे विकल्प के लिए, उर्वर है क्या तीसरे ताकत के लिए? Congress BJP की राजनीति बीस साल में देखने को मिली है,
देखिए, BJP की जो स्ट्रांगनेस है, मैं बहुत पहले ये कहा था कि अगर केजरीवाल को सत्ता से बाहर करना है तो उसको जो है इकतीस सीट हराना पड़ेगा और भाजपा को सत्ता माना तैंतीस सीट जीतना पड़ेगा ज़्यादा, और वो पाँच ही ज़्यादा जीत पाए हैं, जाहिर है रिजल्ट कुछ और है। अगर यहाँ पर उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी आती है तो वो तभी एक फ्रंट फुट बैटिंग कर सकती है जब Congress उसको मौका देगी।
Congress क्यों मौका देगी? मतलब Congress यहां भी सरेंडर कर दे?
मैं मैं यहाँ पे नहीं नहीं मैं सिलेंडर पर नहीं जा रहा हूँ, एक मिनट एक मिनट, मैं इसीलिए कह रहा हूँ, भाजपा को सत्तावन से आप सत्रह पे लाना चाहें, बाईस पे लाना चाहें, हम समझते हैं अभी की तस्वीर इतनी खराब तो नहीं दिख रही है, अभी दो साल में स्थिति शायद सुधार लें।
क्यों? Congress तो मुख्य विपक्षी पार्टी है।
और दूसरी चीज कि आम आदमी पार्टी को यहाँ का पहाड़ का जो मतदाता है क्यों एक्सेप्ट करे, क्यों एक्सेप्ट करे?
हाँ, सही बात है।
क्या वो यहाँ के लिए कुछ चूरन और विटामिन प्रोटीन दे रहे हैं? नहीं दे रहे। एक पार्टी देखिए सर, जो नेशनल ग्राउंड पे बैटिंग करती है, जब स्टेट ग्राउंड पे आती है तब वोट पाती है। अगर दिल्ली का चुनाव जीत करके आप सीधे उत्तराखंड आ जाएंगे तो उत्तराखंड को क्या दिया जो आपको दिया जाएगा?
ठीक है, ठीक है। उमा सिसोदिया जी, उत्तराखंड में ऐसा आप लोगों को क्यों लगता है कि यहां जमीन बनेगी? क्या यहां पे मुख्यमंत्री उतना अच्छा काम नहीं कर रहे? क्या यहां Congress उतनी कमजोर है कि आप दूसरे नंबर पे आ जाएंगे? यहां तो Congress BJP की लड़ाई है, आप कहां हैं पिक्चर में?
देखिए, इसमें हमारा जो आशावाद है वो इस बात पे है कि उत्तराखंड की लगभग थर्टी तीस लाख चालीस लाख के आसपास की जो आबादी है वो दिल्ली में है। उत्तरा दिल्ली जो है वो उत्तराखंड वासियों का एक दूसरा घर है। तो वहां पे उत्तराखंड के लोगों ने आम आदमी पार्टी को, केजरीवाल जी को प्रचंड बहुमत दिया है, उन्होंने उनको वोट दिया है। तो हमें कहीं ना कहीं ये उम्मीद जगती है कि उत्तराखंड में भी आम आदमी पार्टी को पूरी तरह से एक्सेप्ट किया जाएगा। और रही बात Congress की या BJP की, देखिए Congress तो पूरी तरह से हार की मानसिकता के साथ इस समय है, लगातार सभी राज्यों में कहीं ना कहीं उनके साथ, और दिल्ली में तो खैर मैं उनके बारे में क्या बात करूंगी, पिछली बार भी जीरो और इस बार भी वो शून्य पर रहे। तो Congress तो जिस तरह से मतलब उनकी बॉडी लैंग्वेज देखिए आप, राहुल गांधी जी की या प्रियंका जी की।
नहीं तो दिल्ली में तो उन्होंने आपकी मदद की है ना, दिल्ली में तो उन्होंने आपकी मदद की है,
जी नहीं नहीं, मदद देखिए कोई किसी की नहीं करता, ये राजनीति है, कोई किसी की मदद नहीं करता।
दिल्ली में तो Congress ने आपकी मदद ही की है ना।
देखिए, जब उनके पास पिछली बार जीरो और इस बार भी उनके पास ना कोई चेहरा है ना उन्होंने।
ठीक है, ठीक है। गरिमा दसोनी जी हमारे साथ हैं क्या? उमा सिसोदिया ने तो दो टूक बोल दिया है, कोई किसी की मदद नहीं करता है, जिसमें जितना दम है उतना पाता है। गरिमा दसोनी जी हैं क्या हमारे साथ फोन लाइन पे? गरिमा मैडम आप हैं क्या? मुझे लगता है गरिमा दसोनी जी इस वक्त नहीं है हमारे साथ। शादाब भाई, क्या चुनौती है या अवसर है मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत के लिए कि जब दिल्ली में, हाँ जी गरिमा जी प्लीज अपनी बात रखिए, जी अपनी बात रखिए गरिमा जी प्लीज, आपकी आवाज आ रही है मैडम, अपनी बात रखिए।
नहीं, मैं मैं हूँ पवन जी। हेलो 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 हेलो, हाँ पवन जी, पवन जी मुझे जानकारी नहीं थी कि आ, मुझे जानकारी नहीं थी कि उमा जी भी हमारे साथ जुड़ी हुई है।
मेरा
मैं अपनी बहन उमा को पहले तो बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगी उनकी बम्पर जीत
हाँ मेरा सवाल यह है,
धन्यवाद गरिमा जी, धन्यवाद धन्यवाद गरिमा जी।
पर, और और कहना चाहूंगी कि उमा जी और मैं, मुझे लगता है तालाब के छोटी मछलियां हैं और वहां राष्ट्रीय नेतृत्व क्या तय करता है क्या नहीं तय करता है, इससे ना उमा जी को, उमा जी भी उतनी ही बेखबर है जितनी मैं, तो ये राष्ट्रीय नेतृत्व का मामला है।
ठीक बात है, ठीक बात है,
और दूसरा मैं कहना चाहूंगी कि सबसे बड़ी जीत, सबसे बड़ी जीत हम लोगों की, एक बार मैं फिर कहना चाहूंगी कि वही है कि जो दावे और बड़े बड़े वादे भाजपा ने किए थे इस देशवासियों के साथ, आज कहीं ना कहीं वो अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं।
ठीक बात है, ईमानदार प्रतिक्रिया, ठीक है। ओह,
वो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि उनके पीठ में छुरा भोंका गया है। इसलिए दिल्ली की जनता ने एक बड़ा संदेश दिया है पूरे देश को, ये समझने की जरूरत है हम सबको।
उत्तराखंड में भी ऐसा ही करवाएंगे क्या गरिमा जी? गरिमा जी उत्तराखंड में भी ऐसा ही करवाएंगे क्या? या उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी के लिए कोई जमीन नहीं, Congress लड़ेगी BJP से?
मैं मैं सवाल नहीं समझी आपका।
Hello hello hello
Garima ji, ठीक है ठीक है ठीक है।
जी पवन जी, मुझे सुनाई नहीं पड़ा सवाल आपका।
शादाब भाई, क्या सीख लेंगे दिल्ली से, क्या लगता है? ठीक है ठीक है, मेरा छोटा सा सवाल है, जल्दी से जवाब दीजिए, फिर शादाब भाई के पास आऊंगा। मेरा सवाल है कि क्या उत्तराखंड में भी संभावना आप आम आदमी पार्टी के लिए ऐसे ही बनवाएंगे या यहां मुकाबला आपका और BJP का ही है? जल्दी से।
निश्चित तौर पर Congress पार्टी का मुकाबला किसी से नहीं है, अपने आप से मुकाबला है। हम संगठन को और मजबूत करेंगे, कहाँ हमसे कमियां रह गई, चूक रह गई वो देखेंगे और बहुत जगह पर बहुत बहुत कम मार्जिन से हमारे बहुत कम मार्जिन से हमारे प्रत्याशी हारे हैं।
ठीक, ये भी सही है। ठीक है ठीक है ठीक है गरिमा जी, मेरे पास वक्त खत्म हो गया। शादाब भाई दस सेकंड में कुछ कहना चाहें तो। ठीक है, पॉइंट टेकन। क्या मैसेज क्या शादाब भाई, जल्दी से?
हम हम दिल्ली की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं जिन्होंने Congress के लिए वोट किया।
ठीक है मैडम, मेरे पास time is over madam, time is over, please, thank you so much. Shadab भाई जल्दी से दस सेकंड में अगर आप कुछ कहना चाहें तो जल्दी से।
जी,
मैसेज क्या है दिल्ली का, मैसेज क्या है उत्तराखंड के लिए?
इन अंधेरों से परे इस शबे गम के आगे नई सुबह भी है इस रात के बाद।
हाँ ठीक है
चिंता मत कीजिए, फिर सुबह होगी, फिर सूरज निकलेगा और फिर कमल खिलेगा।
ठीक है ठीक है ठीक है शादाब, ठीक है, ओके शादाब भाई। उदित भाई, उदित भाई लास्ट कमेंट टेन सेकंड्स में।
अठारह दो हज़ार अठारह में केजरीवाल जी ने अपना प्रोपोगेशन शुरू कर दिया था, अपना प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया था।
ठीक है ठीक है, हाँ काम शुरू कर दिया था, ठीक है ठीक है।
यह सबको समझना चाहिए। उन्होंने अपना मोहल्ला क्लिनिक और हॉस्पिटल बहुत जरूरी है।
यानी त्रिवेंद्र सिंह रावत को आज से काम शुरू कर देना पड़ेगा, चुनावी मोड में आना पड़ेगा। सिंह साहब लास्ट कमेंट पांच सेकंड जल्दी से।
मुझे सिर्फ यही लगता है कि BJP को जगह के हिसाब से मुद्दों का ठीक से चयन करना चाहिए।
ठीक है ठीक है, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद। यह सही बात है कि BJP को अपना जो राष्ट्रीय मुद्दों का नैरेटिव है उसको कुछ समय के लिए रोक करके जब राज्यों की लड़ाई हो तो राज्यों के मुद्दों पर फोकस करना पड़ेगा। और दिल्ली जैसे राज्य में वो चेहरा पेश नहीं कर पाई, हालांकि झारखंड में उसके पास चेहरा था, वहां चुनाव वो हार गई। महाराष्ट्र में उसके पास चेहरा था, सहयोगी चला गया तो सत्ता गंवानी पड़ी। हरियाणा में उसके पास चेहरा था लेकिन उसको सहयोग लेना पड़ा जे जे पी से। कुल मिलाकर के BJP को समझना पड़ेगा कि Narendra Modi मैजिक राष्ट्रीय स्तर पे है, राष्ट्रीय फलक पे है, लेकिन राज्यों के फलक पे नेताओं को, छत्रपों को अपना मैजिक दिखाना पड़ेगा, जैसे Arvind Kejriwal ने दिखाया है। चुनौती त्रिवेंद्र सिंह रावत के लिए भी है, योगी के लिए भी, और बिहार के सुशासन बाबू नीतीश कुमार, बंगाल की ममता बनर्जी के लिए भी है। नमस्कार।
घंटी का बटन दबाइए और Hindi Khabar से जुड़ जाइए।